गुड इवनिंग क्लास, कैसे आप सभी? उम्मीद करता हूं बहुत अच्छे होंगे। जितने भी प्यारे बच्चे होंगे तो सभी का सभी बच्चे जुड़ जाइए। बज चुके हैं शाम के चार और अब स्टार्ट होने वाली एक शानदार क्लास आपके कह सकते हैं पेपर टू में मैथ और साइंस की। तो जितने भी बच्चे हैं जल्दी से जुड़ जाइए। कोई भी यदि क्वेश्चन क्वेरीज हो, मैं बार बार बोलता हूं ऑफलाइन कमेंट्स में जरूर अपने कमेंट, जो भी कमेंट सेक्शन में अपने क्वेश्चन जरूर दिया कीजिए, क्योंकि मेरे बच्चे देखो अब सीधी सी बात है, समय है बहुत कम। बल्कि मैं तो कहता हूं कि जो बच्चे भाई मेरे से जो भी जुड़े पड़े हैं, ठीक है ना, चाहे कहीं भी जुड़े पड़े हैं, जैसे भी, चाहे फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर, कहीं भी जुड़े हो, तुम क्वेश्चन पूछो, तुम्हारा अधिकार है। यदि इस समय भैया तुम अपने अधिकार का प्रयोग नहीं करते हो तो फिर समझ जाओ अपने कर सकते हक की लड़ाई के लिए भैया शांत बैठे पड़े हो। तो मेरे बच्चे इस समय तुम्हारा अधिकार है कि अपने जो भी टीचर है जिस सब्जेक्ट की ज्यादा से ज्यादा जितने भी है डाउट्स क्लियर कीजिए, ठीक है ना, चाहे वो यूट्यूब से है, फेसबुक, यूट्यूब से है, एप्लीकेशन से, जहां जिस टीचर को पास जाइए भैया पूछे बिना मत छोड़िए, बिल्कुल मत छोड़िए। ये अधिकार है कि अपने डाउट्स आप क्लियर कर सके। वो टीचर को यदि नहीं क्लियर है तो कोई बात नहीं, पर वो क्लियर करे, ये आपका अधिकार है। ये देखो एक बच्चा बोला एक्स वाई जाई एक्स वाई चाइल्ड, मेरा नाम ले लो, ले लिया, तुम धन्य हो गई, धरती से अब तुम स्वर्ग जाओगे, ठीक है। अंजलि यादव, स्वाति, सविता सिंह, ठीक है ना, तेजस्विनी भावी शिक्षिका, ये भविष्य की शिक्षिका है। देखो सलमा सरफी, चलो देखो आते ही ये चमत्कार करने लगी, आओ चलो। तो मेरे बच्चे ये क्वेश्चन थोड़ा सा हम जल्दी में कल थे इसलिए थोड़ा डिस्कस नहीं कर पाए। तो मेरे बच्चे यदि बात की जाए कभी भी आए लो पिच, या मेरे बच्चे यदि कह सकते हैं कि कम पिच, कम पिच का मतलब होता है कि जो भी चीज होगी वो उसकी आवाज कैसी होगी मेरे बच्चे, मोटी होगी। कैसे होगी? जो चीज की पिच या तारत्व कम होगा मोटी आवाज होगी। और उसकी यदि बात कर सकते हैं मेरे बच्चे क्या होगा, आवृत्ति भी आपका कम होगा। पियानो की हाई पिच है, इसकी मतलब इसकी आवृत्ति ज्यादा होगी, ये तेज और पतली सुनाई देगा। कंपन करने वाली वस्तु का कह सकते हैं आयाम, ध्वनि की प्रबलता। तो मेरे बच्चे कह सकते हैं ध्वनि की तीव्रता को आई से डिनोट करेंगे तो ये क्या होता है, आयाम के वर्ग के समानुपाती। दोनों के दोनों स्टेटमेंट आपके अपनी जगह पे सही है, परंतु कह सकते हैं कि जो रीजन या कारण है ये कह सकते हैं स्टेटमेंट ए का उचित कह सकते हैं स्पष्टीकरण नहीं है, इसलिए यहाँ पे बी आंसर होगा। आइए ये क्वेश्चन कल बता दिया था कि भैया कहां पे यदि बात करें ग्रेविटेशनल फिनोमेना किस चीज को एक्सप्लेन नहीं कर सकती है, तो यहां पे यदि बात कर सकते हैं कि ये सिंपल सी बात है, ग्रेविटेशनल या गुरुत्वाकर्षण की जो घटना है ये कह सकते हैं सोलर इक्लिप्स, या कह सकते हैं मेरे बच्चे जो ग्रहण, इसको एक्सप्लेन नहीं कर सकती। चलिए, चार अलग अलग गेंदे हैं, कल ये थोड़ा सा कई बच्चों को क्लियर नहीं था, ठीक है ना। तो मेरे बच्चे क्वेश्चन नंबर थर्टीन है कि चार गेंदों को फेंका जाता है और चार अलग अलग सतह हैं। तो मैंने बताया था कि यहाँ पे मेरे बच्चे यदि बात कर सकते हैं ये क्या होगा, स्केटिंग रिंग था। स्केटिंग रिंग में सबसे ज्यादा होगा, इसके बाद वुडन टाइल्स स्केटिंग रिंग में सब, सबसे ज्यादा, दूसरे नंबर पर लकड़ी के टाइल्स होगी, इसके बाद यदि बात कर सकते हैं पक्की सड़क, ये भी चिकनी होती है, उसके बाद लास्ट में समुद्र तट जिसमें बालू फैले होते हैं। ये भी क्वेश्चन आपको कल करा दिया था। अब आइए, ये भी क्वेश्चन करा दिया था, हाँ अब आएगा मजा। तो देखो भैया अब आएगा मेरे बच्चे, इस क्वेश्चन में शानदार मजा आने वाला है। ये क्वेश्चन होमवर्क किया था। चलिए, तो जितने देखो रीना थपियाल भी आ चुकी है बच्चा, अंजलि, जो भी जितने भी बच्चे आ चुके हैं बहुत बहुत स्वागत है exampur teaching school पे। और अब आइए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पे। एक तत्व है जो कह सकते हैं पानी के साथ अभिक्रिया करता है, मतलब ये एलिमेंट है जो किससे एच टू ओ या कह सकते हैं जल से अभिक्रिया करता है। इससे क्या बनता है, एक सॉल्यूशन या विलयन बनता है, ठीक है ना। अब ये जो विलयन है इसको क्या कर दिया, सिंपल सी बात है, इस विलयन को डाला किस पे, फिनोफ्थेलिन। ये क्या है, एक संकेतक है, इंडिकेटर है, इस पे डाला तो मेरे बच्चे इसका रंग क्या हो जाता है, गुलाबी हो जाता है। कैसा हो जाता है, पिंक या गुलाबी। तो सोचिए कर सकते हैं किस मीडियम या माध्यम में फिनोफ्थेलिन गुलाबी रंग देता है। तो बताइए मेरे बच्चे इनमें से कौन सा एलिमेंट या तत्व है जो गुलाबी रंग देगा। तो यहाँ पे मेरे बच्चे एक ही जगह पे हो जाएगा सोडियम, इसकी जल से अभिक्रिया होगी तो मेरे बच्चे बन जाएगा N A O H sodium hydroxide, और ये मेरे बच्चे हैं क्षार, तो फिनोफ्थेलिन आपके क्षार के साथ कैसा रंग देता है मेरे बच्चे कह सकते हैं गुलाबी, तो यहाँ पे हो जाएगा मेरे बच्चे सोडियम। बहुत अच्छा सभी ने, रीना थपियाल ये कह सकते हैं क्या, ये कौन है, मुन्नी कुमारी डी, बिल्कुल सही, अंजलि बहुत अच्छा, सभी बच्चे बहुत अच्छा कर रहे हैं, पर एक काम नहीं कर रहे हैं, सेशन को लाइक और शेयर नहीं कर रहे हैं, ये बहुत गलत बात है, बहुत गलत बात है।
आइए कथन, statement, stifling is applied to prevent the emergence of silk moth and presence of the silk for the longer long period of the time in the form of cocoon. रेशम के कीट के उद्भव को रोकने और कोकून के रूप में लंबे समय तक रेशम को संरक्षित करने के लिए स्टिफलिंग स्टिफलिंग क्या करते हैं, लागू किया जाता है। मतलब स्टिफलिंग एक प्रक्रिया है, मतलब हार्ड करेंगे। अहिस्मा silk is the silk gathered after the silk moth emerge from the cocoon. अहिस्मा एक रेस कह सकते रेशम रेशम कीट के उभरने के बाद कह सकते जो भी इकट्ठा किया गया रेशम है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन या सत्रह नंबर का जो भी है क्वेश्चन है, थोड़ा देखिए सुनिए और यदि बात की जाए तो मेरे बच्चे समझिए और बताइए क्या यह सही है या नहीं सही है। तो मेरे बच्चे यहाँ पे दिया आपने नेचुरल आपके लिए पढ़े होंगे फाइबर नेचुरल, देखो भी विनीता द्विवेदी आ चुकी है, very good Devi, very good evening, ठीक है ना, प्रभा भी आ चुकी है। तो मेरे बच्चे यदि बात की जाती है, देखो दोनों के दोनों स्टेटमेंट, एक रेशम का कह सकते हैं नॉर्मल टाइप है, एक अहिस्मा एक को कह सकते हैं ये भी रेशम का। तो यहाँ पे यदि बात की जाए कि एसर्शन एंड रीजन, कथन और कारण दोनों सही है, परंतु ये जो कारण है कथन से मैच नहीं करता या ठीक से एक्सप्लेनेशन नहीं करता। Divya Joshi very good very good afternoon बच्चे, Chandni Gaur very good afternoon, ठीक है ना। चले चलिए अगला, when an acid react with base which of the following is uh, are produced। मेरे बच्चे यदि बात की जाए कभी भी यदि कर सकते अम्ल, ये जो कर सकते एसिड, ये जब इनकी अभिक्रिया होगी तो क्या चीज बनेगी, सोचिए विचारिए और बताइए। बताइए मेरे बच्चे यहां पे किस चीज का, सिंपल सी बात है कि फॉर्मेशन या निर्माण आपका होगा, सोचिए विचारिए। पहली चीज तो देखो भैया, ये जो रिएक्शन होगी न्यूट्रलाइजेशन या कह सकते हैं उदासीनीकरण अभिक्रिया होगी, और इस अभिक्रिया में यदि बात की जाए तो क्या होगा, तो मेरे बच्चे यहां पे देखो क्या क्या बनेगा। एक तो मेरे बच्चे यहां पे क्या बनेगा, सॉल्ट लवण, दूसरा एच टू ओ जल, और साथ में कह सकते हैं कुछ हीट या उष्मा भी क्या होगी, उत्पन्न होगी। तो अठारह का मेरे बच्चे यदि बात कर सकते हैं यहाँ पे क्या कर सकते हैं, सिंपल सी बात है, सी आंसर आपका होगा।
मेरे बच्चे निम्नलिखित में से किसके लिए एक पौधा मुरझाना जिम्मेदार ठहराया जा सकता है? तो मेरे बच्चे यहाँ पे बताना है कि भाई किसकी वजह से, किस प्रक्रिया की वजह से जो भी मेरे बच्चे यदि बात कर सकते हैं पौधे आपके क्या हो जाते हैं, मुरझा जाते हैं। बताइए किस प्रक्रिया की वजह से पौधे आपके, सिंपल सी बात है मेरे बच्चे, मुरझा जाते हैं। एक्सेसिव ट्रांसपिरेशन, बहुत ज्यादा पानी वाष्पोत्सर्जन, वाष्प के रूप में निकलना जो भी है, बहुत ज्यादा पानी का अवशोषण, बहुत ज्यादा प्रकाश संश्लेषण, एक्सेसिव एब्जॉर्प्शन ऑफ मिनरल, बहुत ज्यादा लवण। तो मेरे बच्चे जब क्या होगा, सिंपल सी बात है, ये लीफ या पत्ती है, लीफ या पत्ती से बहुत ज्यादा अधिक पानी, ये क्या होगा, वेपर या वाष्प के रूप में वाष्पोत्सर्जन प्रक्रिया द्वारा निकलेगा, तो पौधे क्या हो जाएंगे, सिंपल सी बात है, ये आपके यदि बात कर सकते हैं बच्चे मुरझा जाएंगे। कौन? जो भी कर सकते हैं लीफ या पत्तियां। तो जितने भी बच्चे हैं भैया जल्दी से आ जाइए, जो नहीं आए वो भी आपके क्या कीजिए, आ जाइए जल्दी से, और सेशन को थोड़ा सा शेयर कर दीजिए। अब अगला क्वेश्चन नंबर आपका कर सकते हैं ट्वेंटी या बीस नंबर का क्वेश्चन, थोड़ा सा देखिए, सुनिए, समझिए और बताइए। बताओ मेरे बच्चे, X gland present in the pairs and release the hormones. थोड़ा बड़ा कर देता हूं। एक ग्लैंड है जो कि कर सकते हैं जोड़े में है और एक हार्मोन रिलीज करती है जो ब्लड प्रेशर या रक्तदाब को नियंत्रित करता है। ठीक से पढ़ना। It receives order to secrete hormone from a from a from a Y gland and Y, Y also secrete a hormone Z. What could be X, Y, Z respectively? अब देखते हैं मेरे बच्चे कौन बताता है। सिंपल सी बात है, इस क्वेश्चन का जो भी आपका आंसर। देखते हैं मेरे बच्चा, ये कर सकते हैं जोड़े में एक ग्रंथि है और ये कौन सी है, थोड़ा सोचिए, विचारिए और बताइए, और सभी लोग सेशन को शेयर कीजिए। तो देखो मेरे बच्चे, ये ग्लैंड जो कर सकते हैं ब्लड प्रेशर को रेगुलेट करती है। ये मेरे बच्चे यदि बात कर सकते हैं जो ग्लैंड ब्लड प्रेशर को रिलीज कर, मतलब ये हो जाएगी मेरे बच्चे कौन सी, एडिनल ग्लैंड। इसे क्या बोल सकते हैं, अधिवृक्क ग्रंथि।
अधिवृक्क ग्रंथि हार्मोन जारी करता है जो कि रक्तचाप को, इसे वाई ग्रंथि हार्मोन स्रावित करने के लिए आदेश देता है। अब मेरे बच्चे यदि बात की जाए वाई कौन सी, तो सिंपल सी बात है जो पिट्यूटरी ग्लैंड है, पिट्यूटरी ग्लैंड इसको क्या करने के लिए यहां पे यदि बात कर सकते हैं पीयूष ग्रंथि, ये क्या A C T H hormone निकालती है, किसके लिए? एड्रिनल ग्लैंड, तुम चलो अपने हार्मोन निकालो, उसको निकालने के लिए ये पिट्यूटरी ग्लैंड अपना हार्मोन निकालती है। और यदि बात की जाए तो पिट्यूटरी ग्लैंड भी अपना क्या करता है, और कह सकते हैं कि वाई मतलब जो पिट्यूटरी ग्लैंड है वो भी अपना हार्मोन निकालता है। तो मेरे बच्चे पिट्यूटरी ग्लैंड से एक हार्मोन निकलता है जिससे मेरे बच्चे बोल सकते हैं एस टी एच, या मेरे बच्चे कह सकते हैं ग्रोथ हार्मोन या वृद्धि हार्मोन, या इसी को बोलते हैं सोमैटोट्रॉफिक हार्मोन। तो यहां पे आंसर बी होगा, ना कि सी होगा, ना डी होगा। किसी भी बच्चे को कोई दिक्कत हो तो बता देना मेरे बच्चे। और यदि बात की जाए एड्रिनल ग्लैंड कैसे, तो मेरे बच्चे ये कह सकते हैं किडनी है खाते पीते घर की, तो इस किडनी के ऊपर दो जो किडनी होती है, इन किडनी के ऊपर ऐसे कह सकते हैं ये जो संरचना है यही एड्रिनल ग्लैंड है। अगला, repulsion is a sure test to identify the magnet, the statement is a example of. मेरे बच्चे कहा जा रहा है कि सिंपल सी बात है कि चुंबकों में मतलब कह सकते हैं प्रतिकर्षण की जो घटना है ये कह सकते हैं चुंबकत्व का कह सकते हैं एक कह सकते हैं निश्चित परीक्षण है। ये क्या चीज है? ऑब्जर्वेशन है, इंटरफेरेंस है, प्रिडिक्शन है, हाइपोथेसिस है। बताइए, मैंने कहा था इससे पहले जो चीजें आपके सामने हो रही हैं, जिससे आप देख रहे हो, करके देख रहे हो, वो ऑब्जर्वेशन है। अनुमान, प्रिडिक्शन यदि बात की जाए, ठीक है ना, प्रिडिक्शन मतलब ऐसा होगा, कंफर्म नहीं है। इसके अलावा परिकल्पना, हाइपोथेसिस। तो मेरे बच्चे ये क्या होगा, सोचिए, विचारिए। तो मेरे बच्चे प्रतिकर्षण चुंबक की पहचान करने का एक निश्चित कर सकते हैं परीक्षण ये है। तो मेरे बच्चे ये इन्फरेंस या अनुमान है। परंतु यदि हम क्या करते, एक चुंबक का ये नॉर्थ ये साउथ, और दूसरा यदि बात कर सकते हैं चुंबक लेते हैं जिसका ये साउथ और नॉर्थ, ये रखते और इन दोनों में क्या होता है, रिपल्सन होता हमारे आंखों के सामने करने पे, तब ये ऑब्जर्वेशन या कह सकते अवलोकन हो सकता है। परंतु यहाँ पे हमने क्या किया, सिंपल सी बात है कि भैया हमने क्या किया, पहले का देखा हुआ कोई चीज, अब उस पर क्या कह रहे हैं, हमने कहा कि रिपल्सन क्या एक श्योर टेस्ट है, क्या आइडेंटिफाई करने का, किसको भैया, एक सिंपल सी बात है कि रिपल्सन ये हम कर चुके हैं और उसके बाद करने के बाद फाइनली रिजल्ट के रूप में इसको चीजों को क्या कर रहे हैं मेरे बच्चे, ये देख रहे हैं। चले चलिए, अरे ये तो खत्म हो गया।
चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ। और मेरे बच्चे सभी बच्चों को एक बार बता देना चाहता हूं ध्यान से कि भैया देखो, जो चीजें तुमने गलती की CTET में, कि CTET में सोचते रहे कि अरे यार लिया जाएगा बैच, लिया जाएगा लिया जाएगा, और आप सोचते रह गए और बैच आपने क्या किया, नहीं लिया उस समय, और बाद में पछतावा यार समय से बैच ले लिया होता। तो मेरे बच्चे देखो भैया, संजीवनी आपके कर सकते हैं एक बैच चला है exampur teaching school K V S की दो हज़ार बाईस के लिए। और मेरे बच्चे इस कर सकते हैं क्या, जो संजीवनी बैच में ये सारी चीजें लेटेस्ट पैटर्न और कुछ बेहतरीन पैटर्न के साथ इस बैच को लॉन्च किया गया। क्यों? क्योंकि ये चार साल बाद वैकेंसी आई है, ठीक है ना, इसको ध्यान में रखते हुए, ठीक है। और दूसरी चीज है कि इससे पहले साठ परसेंट का डिस्काउंट था, बच्चों ने ध्यान नहीं दिया। तो अब मेरे बच्चे ये क्या कर सकते हैं, K V S sixty code use करने पे fifty percent, K V S fifty code use करने फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट के साथ के वी एस पी आर टी संजीवनी बैच अठारह सौ पचहत्तर रुपए में, और सिर्फ यदि आप जनरल बैच लेते हैं तो फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट के साथ बारह सौ उनचास। और यदि आप T G T, T G T, S S T, Sanskrit, Hindi, English, science और कर सकते हैं मैथ और फिजिकल यदि आप लेते हैं तो ये फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट के साथ ट्वेंटी फोर ये चौबीस सौ निन्यानवे। तो मेरे बच्चे इस बैच की एक और खास है डी पी पी, इसमें डेली प्रैक्टिस पेपर मिलता है, जिससे हर वो टॉपिक जो आपका वीक है, कमजोर है और यदि स्ट्रांग है तो और स्ट्रांग हो सके। साथ में इसके अलावा अलग से कर सकते हैं पी डी एफ फाइल में नोट्स, मतलब एक दिन में आपको दो चीजें मिलती है, एक तो डी पी पी और साथ में कर सकते हैं पी डी एफ। इसके अलावा बेहतरीन कॉन्सेप्ट के साथ ये क्लासेस ऑन टाइम डेली चले। चले आओ, यहां पे क्या है क्वेश्चन नंबर, ये थोड़ा सा जो भी मेरे बच्चे पढ़िए और सोचिए, विचारिए, बताइए। ए यहां पे एक खगोलीय पिंड जो एक साथ दो अन्य खगोलीय पिंडों की परिक्रमा करता है, तो ये ए हो सकता है क्या? पहला वीनस, शुक्र, पोल स्टार, ध्रुव तारा, चंद्रमा, यूरेनस, इनमें से कौन सा होने की पॉसिबिलिटी हो सकता है?
कोई आंसर, कोई विचार? भैया पोल स्टार ध्रुव तारा कैसे? सोचो, विचारो और बताओ। चलो बसरा भी आ गई, रेणु भी आ गई, रेणु दीदी भी। चलो और कोई? मेरे बच्चे यहाँ पे देखो जो ध्रुव तारा है, मेरे बच्चे ध्रुव तारा कब से चक्कर काटने लगा किसी के? भैया ध्रुव तारा आपके देखा था क्या किसी के भी चक्कर नहीं काटता, गलती से भी नहीं कटवाना उसको। आओ ऐसी गलत गलत चीजें मत किया करो। When two neutral objects are rubbed against each other, दो उदासीन जो भी कर सकते हैं पदार्थ जो क्या करते हैं एक दूसरे के विपरीत, मतलब जो भी है उदासीन है, ऐसे करके रगड़ी जाती है, तो मेरे बच्चे इससे क्या होगा? तो वह अधिग्रहित होंगे। क्या होगा? Unlike charge of the same magnitude, मतलब कह सकते हैं कि असमान जो भी आवेश, समान परिमाण के असमान आवेश दोनों पे क्या होंगे? विकसित होंगे। Unlike charge, like charge of the same magnitude, मतलब समान आपके कह सकते हैं आवेश के समान समान कह सकते हैं परिमाण के समान आवेश। अच्छा, unlike charge of different magnitude, मतलब विभिन्न परिमाण के विपरीत जो भी कह सकते हैं विपरीत अलग अलग परिमाण के अलग अलग आवेश उत्पन्न होंगे, अलग अलग परिमाण के क्या होंगे? समान आवेश जो भी कह सकते हैं विकसित होंगे। तो मेरे बच्चे यहाँ पे क्या थी, सिंपल सी बात है, एक ऑब्जेक्ट ऐसे, एक ऑब्जेक्ट ऐसे था, दूसरा ऑब्जेक्ट ऐसे था, दोनों को रगड़ा गया, तो यहाँ पे मेरे बच्चे ये क्या हो सकता है, ये जो हो सकता है कि एक आपका पॉजिटिव हो जाए, दूसरा आपका सेम कर सकते हैं निगेटिव। तो यहाँ पे जो चांसेस है वो किसके होने के, एक के होने के चांसेस सबसे ज्यादा है। सपनों के राजकुमार मेरे बच्चे देखो आ, दूसरी आईडी बना लो, ठीक है ना। चलो आप, क्योंकि मेरे कहने से भी कुछ हो नहीं सकता। आओ सभी के सभी बच्चे जल्दी से आंसर कीजिए। मेरे बच्चे यदि किसी कमरे में रात भर रखने पर किसी चालक का, का तापमान किसी कुचालक से अधिक होता है। कथन है कि किसी कमरे में रात भर किसी चालक का तापमान किसी कुचालक से अधिक होता है। कारण क्या है? कंडक्टर के माध्यम से गर्मी उन्हें गर्म बन, बनाने के माध्यम की बहुत धीमी गति से बहती है। मतलब कहने का मतलब है heat flow very slow through a conductor making them hot. बताइए क्वेश्चन नंबर आपका कर सकते हैं थर्ड या तीसरे नंबर का।
सोचिए, विचारिए, बताइए। कोई
क्या पढ़ा रहे हैं सर?
साइंस,
अच्छा सर पढ़ा रहे हैं।
हाँ साइंस में माइक ऑन है, माइक ऑन है, साइंस छह बजे तक इसमें।
अच्छा।
तो देखो मेरे बच्चे यदि बात की जाए यहाँ पे तो सिंपल सी बात है मेरे बच्चे, देखो ये बिल्कुल गलत लिखा है मेरे बच्चे। यदि बात की जाए कमरे के ताप यदि तीस डिग्री सेल्सियस है तो उसमें रखी हुई वस्तुएं ज्यादा गर्म कैसे हो जाएंगी भैया? बिल्कुल गलत है। तो मेरे बच्चे कथन भी गलत है। कंडक्टर में गर्मी धीरे धीरे उसमें प्रवाहित होती है, यह भी गलत है। जितने भी कंडक्टर या चालक है उसमें उष्मा का प्रवाह तेजी से होता है, इसलिए मेरे बच्चे यदि बात की जाती इसमें क्या कर सकते हैं, कथन और कारण दोनों गलत है। क्यों मेरे बच्चे? सिंपल सी बात है, कभी भी किसी कमरे में रख दो कुचालक और अचालक, भैया ताप ज्यादा कैसे हो जाएगा? तीस डिग्री सेल्सियस थोड़े ज्यादा बढ़ेगा। दूसरा, चालक में गर्मी या उष्मा तेजी से प्रवाहित होती है, ये कह रहा धीरे धीरे, गलत है। अगला मेरे बच्चे, which of the following statement which of the following statement about the image formed by the concave lens is correct. मेरे बच्चे यदि बात कर सकते हैं कॉनकेव लेंस के द्वारा कौन सा कथन है मेरे बच्चे यहाँ पे जो भी कर सकते हैं सही होगा, बताइए। कॉनकेव जो लेंस है इसके बारे में कौन सी चीज मेरे बच्चे यदि बात कर सकते हैं तो सही होगा। क्वेश्चन नंबर यदि बात कर सकते हैं fourth, which of the following statement about the image formed by the concave mirror is always correct. तो मेरे बच्चे यदि बात की जाए जो कॉनकेव मिरर होगा इससे जो भी कर सकते हैं इमेज होगा, ये हमेशा याद रखिएगा, ये सीधा बनेगा। और जो इमेज सीधा बनती है मेरे बच्चे इसे हमेशा कहते हैं वर्चुअल या कह सकते हैं मेरे बच्चे आभासी बनेगा, पहली चीज। दूसरा ये सीधी बनेगा, आभासी बनेगा, और कह सकते हैं ऑब्जेक्ट यदि इतना बड़ा है तो मेरे बच्चे यहाँ पे क्या होगा, ऑब्जेक्ट से इमेज ये छोटी बनेगी। सिंपल सी बात है मेरे बच्चे, डी आंसर। अगला क्वेश्चन, बड़ी और चौड़ी पट्टी वाला थैला ले जाना क्यों आसान होता है? क्वेश्चन है why it is easier to carry a bag with large, why it is carry मेरे बच्चे यहां पे कह सकते हैं क्या, why it is carried to bag with large and broad strip। मेरे बच्चे जैसे मान लीजिए एक यहां पे क्या है, सिंपल सी बात है, बैग है, ठीक है ना, और इस बैग चेक मतलब जो भी कह सकते हैं लटकाने वाला, जो कहा जाता है मेरे बच्चे जो लटकाने वाला ये पट्टा है, ये जो पट्टा है यदि चौड़ा रखेंगे तो ये आसान क्यों होता है उठाने में। Force exerted by the bag increase, मतलब बैग के द्वारा लगाया गया बल का मान बढ़ता है। Pressure exerted by the bag मतलब बैग के द्वारा लगाया गया दाब का मान बढ़ता है। बैग के द्वारा लगाए गए बल का मान बढ़ कम हो जाता है। बैग के द्वारा लगाए गए दाब का मान जो भी मेरे बच्चे कम हो जाता है। सोचिए, विचारिए और बताइए। तो मेरे बच्चे आप सभी ने पढ़ा pressure is inversely proportional to area, ये पढ़ा है ना कि जो दाब होता है मेरे बच्चे कभी भी याद रखिए किसी चीज के क्षेत्रफल के वृत्त अनुमापाती, मतलब क्षेत्रफल ज्यादा होगा वो चौड़ी होगी तो दाब कम। मेरे बच्चे यहाँ पे देखो बैग भारी है, बड़ा है, इसके पट्टे चौड़े रखे गए, पट्टे चौड़े होने से क्या हो गया, एरिया या क्षेत्रफल बढ़ गया, तो दाब मेरे बच्चे ऐसी स्थिति में क्या होगा, घटेगा। तो यदि कोई भारी बैग उठा रहे हैं तो उसके पट्टे हमेशा चौड़े कर लीजिए, इससे क्या होगा, आसान। जैसे कूली होता है, कूली भी जब बैग उठाता है तो मेरे बच्चे देखिए सिर पे एक पगड़ी चौड़ी से बांधता है, जिससे जो प्रेशर या दाब जो पड़ेगा उसके सिर पे वो क्या हो जाए, वो मेरे बच्चे कम हो जाए। इसीलिए कूली जब भारी सामान उठाता है तो मेरे बच्चे डायरेक्ट सिर पे नहीं रखता, बल्कि एक कपड़ा चौड़ा करके रख लेता है जिससे दाब कम हो। तो फिफ्थ का मेरे बच्चे डी आंसर। ये सब एग्जाम्पल पढ़ाया था। अगला क्वेश्चन, कथन। आप मैग्नेट यहां पे कर सकते हैं क्या, दो हिस्सों में टूटने पर एक चुंबक अपना चुंबक तो खो देता है। अच्छा जी, चुंबक के ध्रुवों पर चुंबकीय क्षेत्र प्रबल होता है, मतलब ये कहा जा रहा है चुंबक के जो ध्रुव है ये यहां पे देखो मेरे बच्चे यदि बात कर सकते हैं, जो चुंबकीय लाइन है ये क्या होती है, बहुत पास पास होती है। चुंबकीय लाइन क्या होती है, बहुत पास पास होती है। तो मेरे बच्चे यहाँ पे यदि बात की जाए, सिंपल सी बात है, इसमें क्वेश्चन का आंसर आ चुका है, ज्यादा सोचना नहीं। मेरे बच्चे यदि किसी चुंबक को तोड़ दोगे तो वह चुंबकीय प्रॉपर्टी खोएगा नहीं। तो मेरे बच्चे यहाँ पे कथन तो गलत है, परंतु कारण यदि बात की जाए सही है, तो यहाँ पे डी आंसर होगा। क्या बात है पंकज कुमार राजभर। तो भैया पंकज कुमार राजभर, मुझे लगता है कि तुम्हें अब मिल नहीं पाएगा फिजिक्स से नोट्स। ऐसा करो भाई तुम पर्सनल नंबर पे मेरे जो भी कर सकते भेज दो, क्योंकि मुझे लगता है कि तुम्हें मिल नहीं पाएगा मेरे बच्चे। तो ये जो मेरा कर सकते पर्सनल नंबर है, इस पे आप क्या कीजिए, आपने एप्लीकेशन लिया, मैं आपकी मदद कर दूंगा, जो भी भेज देना, मैं आपको जो भी कर सकते हैं, जो भी मैंने एप्लीकेशन पे पढ़ा है आचार्य बैच के हिसाब से आपको भेज दूंगा, ठीक है। तो पंकज मैं भेज दूंगा आपको, चले तो इस पे जो भी व्हाट्सएप कर देना।
ठीक है, चलिए मैं पर्सनली भेज दूंगा क्योंकि आपने एप्लीकेशन लिया, आपका नुकसान नहीं होना चाहिए। अगला, which of the following is true for all metal? सभी कर सकते हैं धातुओं के लिए क्या कर सकते हैं चीज सही आपका होगा, सभी धातुओं के लिए क्या चीज सही होगा, सोचिए, विचारिए, बताइए। They are hard, ऐसा कहीं नहीं है। जैसे मरकरी यदि बात की जाए लिक्विड है, तो ये तो हो ना सकता। They are less denser than water, मतलब ये पानी से कर सकते हैं कम सघन होता है, ऐसा कुछ नहीं, बहुत से मेटल ज्यादा है, ये भी नहीं हो सकता। They are very reactive, तो मेरे बच्चे ऐसा कुछ नहीं कि सभी धातुएं ये रिएक्टिव ही हैं, ठीक है ना। जैसे यदि बात की जाए चांदी, गोल्ड, ये प्लेटिनम, ये बहुत कम रिएक्टिव है, तो ये भी नहीं हो सकता। तो क्या है, they conduct electricity, परंतु उनमें विद्युत धारा बहती है। ठीक है भैया पंकज राजभर, चलो तो मेरे बच्चे इसका डी। आज जल्दी जल्दी क्वेश्चन करा रहा हूं। Which of the following which of the following is not an application um, application of method of separation of centrifugation? मेरे बच्चे इनमें से कौन सा कर सकते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा अपकेंद्रीय नामक पृथक्करण की विधि का अनुप्रयोग नहीं है? इनमें से किसमें सेंट्रीफ्यूगेशन मेथड का यूज नहीं करेंगे? Separation of butter from the milk, मतलब कर सकते हैं दूध से क्रीम निकालने में, बिल्कुल करेंगे, बिल्कुल करेंगे। Separation of water from the wet cloth in washing machine, washing machine में भी होता है। इसके अलावा separation of food item from the adulteration, इसके बाद कर सकते हैं diagnosis, diagnostic test in the laboratories, मदद कर सकते हैं प्रयोगशाला में यदि बात कर सकते हैं ये, तो मेरे बच्चे प्रयोगशाला में भी होता है। आपके क्या होता है, खून का सैंपल लेके सेंट्रीफ्यूगेशन मशीन में डालते हैं, जिससे क्या होता है प्लाज्मा अलग हो जाती है, ये ब्लड कार्पसल्स अलग हो जाते हैं। तो लेबोरेटरी में भी करते हैं, परंतु कभी भी यदि बात कर सकते हैं कि खाने में अशुद्धियों को दूर करने के लिए सेंट्रीफ्यूगेशन मेथड का उपयोग नहीं किया जाता है। तो मेरे बच्चे यदि बात कर सकते हैं तो ये वाला आपका कर सकते हैं एट्थ का सी आंसर होगा। पूछ लिया करो, पूछ लिया करो, पूछ लिया करो, ठीक है भैया। तो भैया पंकज सुन रहे हो ना तुम? देखो भाई विनोद, पंकज हमारी बात ना सुनना है, चलो ठीक है मत सुनो, बाद में सुनना कभी।
अगला क्वेश्चन है, what change will you observe in the test tube containing H C L if a few drop have N A O H added to it? मतलब मेरी बात कर सकते हैं कि एक कर सकते हैं टेस्ट ट्यूब में H C L है और उसमें क्या किया था, कुछ ड्रॉप N A O H के डाला जाएगा तो क्या होगा, it change the colour, it gives off the pungent smell, मतलब ये बदबू देगा। ये कर सकते हैं क्या, गर्म हो जाएगा, it show show a brown deposit, ये कर सकते हैं क्या, एक भूरा और छेप दिखाएगा। क्वेश्चन नंबर आपका कर सकते हैं नाइन। सोचो, विचारो, बताओ, देखते हैं कौन बताता है। मेरे बच्चे यहाँ पे देखो कलर तब चेंज, कलर तो किसी हालत में नहीं चेंज होगा, तो मेरे बच्चे यहाँ पे न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन होगा, N A C L बनेगा, साथ में आपका जल बनेगा। अब यहाँ पे चूंकि सॉल्ट बन रहा है इसलिए फिनोफ्थेलिन भी डालोगे तभी ये रंगहीन ही रहेगा, तो यहाँ पे कोई नहीं। पर हाँ एक चीज होगा, परखनली जिसमें कराओगे वो क्या होगा, वार्म होगा, गर्म होगा, गर्म होगा, गर्म होगा, ठीक है ना। चलो सभी बच्चे थोड़ा सा दिल से, दिमाग से थोड़ा सा क्या कर दे, सेशन को शेयर कर दे। मजा नहीं आ रहा भाई, मजा नहीं आ रहा, मजा नहीं आ रहा, मजा नहीं आ रहा, सेशन को थोड़ा सा शेयर कर दीजिए। आइए थोड़ा सा देखते हैं। रेफ्रिजरेटर ए क्या है, सिंपल सी बात है मेरे बच्चे कर सकते हैं यहाँ पे A is a release from refrigerator, मतलब ए नाम का जो पदार्थ है ये क्या रेफ्रिजरेटर और एरोसॉल स्प्रे से निकलता है, जिसे कह सकते हैं बी की कमी होती है। अब भैया जब निकलेगा तो भैया एक चीज की कमी होगी, सूर्य सी को पृथ्वी पर खोज करने से रोकता, मतलब जो, जो कह सकते हैं क्या, B is responsible for blocking the C of sun from searching the earth, reaching, यहाँ पर सर्चिंग के बजाय रीचिंग the earth. तो मेरे बच्चे ए नाम का एक पदार्थ है जो रेफ्रिजरेटर और एरोसॉल स्प्रे से निकलता है, और बी जो है ये कह सकते हैं क्या करता है, सिंपल सी बात है, पृथ्वी तक एक कह सकते हैं एक चीज को पहुंचने से रोकता है, ठीक है ना। तो बताइए मेरे बच्चे क्या है, सोचिए। तो मेरे बच्चे देखो रेफ्रिजरेटर में एक ही चीज यूज होती है, कौन सी, C F C gas, chlorofluorocarbon, ये तुम्हारा ए हो गया। बी यदि बात कर सकते हैं तो मेरे बच्चे ओ थ्री लेयर है, ये कह सकते हैं ओ थ्री लेयर है, मतलब कह सकते हैं ओजोन की सिंपल सी बात है परत है। और ओजोन की परत किसको यदि बात की जाए तो यूवी रेज को, पराबैंगनी किरणों को पृथ्वी पे आने से रोकती है। तो यहाँ पे मेरे बच्चे डी आंसर हो जाएगा, सबसे बेहतरीन आंसर। बहुत अच्छा मेरे बच्चे Chandni, Shweta, Risu, very good morning मेरे बच्चे। शानिया सद्दीक भी आ चुकी है, डी आंसर।
थोड़ा सेशन पे जोर लगा दो, और जो नहीं आ रहे बदमाश एग्जाम बाद पछताएंगे कि हाँ ये क्लास हमने छोड़ के कितनी गलती की। आगे, which of the following condition will relieved by the milk of magnesia? Milk of magnesia यदि बात की जाए तो मेरे बच्चे यदि बात कर सकते हैं, इसका फार्मूला होता है एम जी ओ एच का ट्वाइस, या इसे कर सकते हैं मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। तो यदि बात की जाए मैग्नीशियम जो हाइड्रोक्साइड है ये किस तरह काम करता है, तो मेरे बच्चे ये बात कर सकते हैं ये काम करता है आपके किसकी तरह, ये काम करता है मेरे बच्चे एंटासिड की तरह। और ये कब एंटासिड का यूज करते हैं, जब मेरे बच्चे एसिडिटी हो जाती है, पेट में जलन होने लगती है, तो मेरे बच्चे उस समय यूज करेंगे। तो इलेवेंथ का डी आंसर होगा, डी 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 डी। इतने मेहनत से पढ़ाओ पर कोई शेयर ना करता, गलत बात है, बहुत ही ज्यादा गलत बात है। इतनी मेहनत से कोई जी जान लगा के पढ़ाए और कोई है जो शेयर ही नहीं करते। कोई बात नहीं मेरे बच्चे, चलो कोई बात नहीं। अगला मेरे बच्चे, mixing of baking soda. Baking soda का मतलब है N A O H C O three, इसको मिक्स किया गया lemon juice, lead to the formation of bubble. मतलब लेमन जूस में यदि बात की जाए जो सिट्रिक एसिड है उसके साथ मिक्स किया गया तो बताइए क्या निकलेगा, oxygen, methane, carbon dioxide, hydrogen. सोचिए यहां पे क्या निकलेगा। कोई बात नहीं। तो मेरे बच्चे यहां पे यदि बात की जाए सिट्रिक एसिड की जो भी रिएक्शन होगी तो क्या होगा, वो फुसफुसाहट के साथ एक गैस यहां निकलेगी और वो गैस कोई और नहीं होगी बल्कि इसका नाम है कार्बन डाइऑक्साइड गैस। मेरे बच्चे इस समय सेल्फ स्टडी के बजाय क्वेश्चन प्रैक्टिस करना सबसे ज्यादा जरूरी है। Which of the following activities mean to reduce the friction for useful outcomes? निम्नलिखित में से बात की जाए कौन सी गतिविधि उपयोगी परिणामों के लिए घर्षण को कम करने के लिए, मतलब इनमें से बात की जाए किसमें मतलब वो किया जा रहा है फ्रिक्शन को कम करने के लिए इसमें कुछ चेंजेस किए गए। Making groups on the shoe sole. मेरे बच्चे यदि बात कर सकते हैं ये क्या है, सिंपल सी बात है, ये जूते हैं, जूते में यदि स्पाइक्स ये ऐसे ग्रुप्स लगाए जाते हैं तो ये तो फ्रिक्शन बढ़ाएगा।
Trading treading of tyre, तो मेरे बच्चे कभी भी देखना जो भी कर सकते हैं, जो टायर होता है इस पे क्या होते हैं, ऐसे गड्ढे होते हैं जिससे क्या फ्रिक्शन बढ़ा। Using brake pads in automobiles, मेरे बच्चे यदि बात कर सकते हैं क्या ऑटोमोबाइल्स में कर सकते हैं ब्रेक पैड लगाए जाते हैं, याद है इसे, एक ब्रेक पैड लगाया जाता है जिसपे क्या करते हैं, जो भी पैर रखते हैं प्रेशर लगाते हैं तो गाड़ी रुक जाती है। Applying graphite between the moving parts of the machine, मेरे बच्चे यदि बात कर सकते हैं ये मशीन के दो पार्ट है जो ऐसे मतलब घूम रहे हैं, इनके बीच ग्रेफाइट डाला जाए, बताइए इनमें से किसमें कर सकते हैं फ्रिक्शन को कम करना लाभदायक है। तो मेरे बच्चे यहाँ पे ग्रेफाइट क्या होता है, लुब्रिकेंट के रूप में यूज होता है, जो मशीन के जो भी पार्ट्स हैं उनमें फ्रिक्शन या घर्षण को रोकता है। तो यहाँ पे घर्षण इसमें क्या होगा, कम होगा, बाकी सब में बढ़ेगा। ठीक है, थर्टीन का डी। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ, आज हम रिकॉर्ड तोड़ेंगे। क्वेश्चन है, animals with monocular vision have increased field of vision than animals with binocular। मेरे मतलब कहने का मतलब एक जो कर सकते हैं, एक जानवर जिसके पास एक आंख है, ठीक है ना, और यहाँ पे देखो भाई क्या दो आंख वाला, तो दोनों तरफ देखे तो कर सकते हैं मोनोऑक्यूलर जानवरों की दृष्टि क्षेत्रों को ओवरलैप कर सकता है। मोनोऑक्यूलर दृष्टि वाले जानवरों में दूरबीन दृष्टि वाले जानवरों की तुलना में दृष्टि क्षेत्र वृद्धि होती है। अच्छा जी, मोनोकुलर दृष्टि वाले जानवरों में दृष्टि क्षेत्रों को ओवरलैप करने की क्षमता होती है। एनिमल्स विद मोनोऑक्यूलर विजन, ठीक है ना, have ability to overlap vision field. तो मेरे बच्चे यहाँ पे देखो भाई ये क्या एक ही दिशा में देख रहे हैं, एक दोनों दिशाओं में देख रहा है। तो सोचिए विचारिए बताइए, सोचिए विचारिए बताइए। तो मेरे बच्चे देखो भाई यहाँ पे एक अधिक कर सकते हैं, यहाँ पे क्या होगा, कथन तो सही था कि जो मोनोऑक्यूलर होते हैं इनका दृष्टि क्षेत्र, मेरे बच्चे ये देखो अब दो साइड में जो भी लगी है, तो यहाँ पे क्या होता है, सिंपल सी बात मेरे बच्चे कर सकते हैं क्या, यहाँ पे उसका कर सकते हैं जो मोनोऑक्यूलर है इनमें कर सकते हैं कोई भी चीज को जो देखते हैं वो फैल के ज्यादा मतलब चौड़ाई के देख सकते हैं ज्यादा क्षेत्र को, जबकि बाइनोकुलर जिनमें विजन है ये कर सकते हैं सिर्फ लिमिटेड जो भी कर सकते हैं स्पेस को ही देख सकते हैं, परंतु ये कारण जो है बिल्कुल मैच नहीं करता।
अगला, निम्नलिखित में से किस प्रक्रिया को सभी जीवित प्राणियों की आवश्यक विशेषता नहीं माना जाता? इनमें से कौन सी प्रक्रिया है जो सभी जीवित जीवों में आ, मतलब हो, जीव सभी जीवित जीव होने के लिए विशेष नहीं है? इनमें से कौन सी कर सकते हैं लक्षण जो सभी जीवित जीव में नहीं पाए जाते? तो मेरे बच्चे एक्सक्रीशन, भैया मैं तो जब वो कुछ लेगा मतलब न्यूट्रिशन होगा, डाइजेशन होगा, तो भैया सीधी सी बात है एक्सक्रीशन उत्सर्जन होगा, ठीक है ना। रिस्पिरेशन मतलब कर सकते हैं श्वसन करेगा। रिप्रोडक्शन यदि जीवित है तो अपनी संख्या बढ़ाने के लिए ये होगा। परंतु यदि बात कर सकते हैं इगेशन उत्सर्जन की प्रक्रिया, ये होना ना होना कोई वो नहीं है। उत्सर्जन का मतलब इगेशन का मतलब यह मल पदार्थ के रूप में या सेमी सॉलिड या ठोस रूप में उसके शरीर से उत्सर्जित पदार्थ का निकलना, मतलब मल पदार्थ के रूप में निकलना, ये ऐसा कुछ नहीं है। कई जानवर हैं जो अपने शरीर की सतह से ही उत्सर्जित पदार्थों को निकाल देते हैं, तो ये गलत है। अगला, खाना बनाते समय निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन आसानी से नष्ट हो जाता है? खाना बनाते समय कौन सा विटामिन आपके यदि बात की जाए आसानी से नष्ट हो जाता है?
पढ़ाओ। नहीं नहीं।
तो मेरे बच्चे यदि बात की जाए इनमें से कौन सा विटामिन आसानी से नष्ट हो जाएगा, तो मेरे बच्चे यहाँ पे यदि बात कर सकते हैं जो विटामिन सी है ये क्या होता है, गर्म करने पे आसानी से नष्ट हो जाएगा। और ये कर सकते हैं जो विटामिन सी है हमारे स्किन में कोलेजन फाइबर को भी बनाता है। साथ में यदि गर्म करने पे यदि बात की जाए विटामिन ई भी नष्ट हो जाता है। तो दो विटामिन आसानी से आपके नष्ट हो जाते हैं, एक विटामिन सी और दूसरा ई, याद रखिएगा। चले ठीक है। और देखो बी फोर नाम की कोई विटामिन नहीं होती, गलत है, यहाँ पे बी थ्री या बी फाइव होना चाहिए, बी ट्वेल्व जानते हो। चलिए, which of the following is the best method to remove the weeds? मेरे बच्चे यदि बात की जाए फसलों में से खरपतवार को निकालने का सबसे अच्छा तरीका है मैनुअली अपरूट the weeds, ठीक है, मतलब हाथों से वीड्स या खरपतवार को निकालना। Manually remove the flower and seeds, मतलब फ्लावर और सीड को निकाल दे, खरपतवार को छोड़ दे। Burn the stubbles after harvesting the crop, मेरे बच्चे कर सकते हैं फसलों के कटाई के बाद पराली को जो भी जला देना चाहिए। स्प्रे the weedicide, मतलब कर सकते हैं खरपतवार नाशक, जो भी कर सकते हैं खरपतवार नाशक। मेरे बच्चे क्या करना चाहिए, सिंपल सी बात है, उसका छिड़काव कर देना चाहिए। सोचिए, विचारिए और बताइए क्या होगा। बी फोर नहीं होती है, बी थ्री होता है।
मेरे बच्चे यहां पे देखो, सबसे अच्छा तरीका वीडीसाइड। क्यों मेरे बच्चे देखो यहां पे क्या, ये मान लो मेरे बच्चे क्या है, एक खरपतवार है, ऐसे ये खरपतवार है। और एक यदि बात की जाए, ये क्या है, सिंपल सी बात है, एक हमारी फसल है ऐसे। तो मेरे बच्चे क्या करोगे, जब वीडीसाइड ये छिड़काव करोगे तो खरपतवार क्या होते हैं, खरपतवार नाशक को बहुत ज्यादा ये अवशोषित करते हैं ये फसल के बजाय, तो ये यहां से क्या हो जाएंगे, सीधी सी बात खत्म हो जाएंगे। डी सबसे अच्छा ऑप्शन है। और इसके बाद यदि बात करें तो मैनुअल मेथड में यार बहुत बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, तो वीडीसाइड स्प्रे कर दो, सबसे अच्छा है। सी कैसे मेरे बच्चे, मेरे बच्चे यदि तुम जला भी दोगे ना, सुनो, जला भी दोगे तो उससे क्या होगा, प्रदूषण होगा। क्यों जलाओगे भाई, ये कौन है होशियार, तेजस्विनी तेजू, तुझे बहुत पिटाई करूंगा बच्चा, तू बहुत समझदार है, बहुत पिटाई करूंगा। मेरे बच्चे पराली जलाने का नुकसान होता है, उस पराली को यदि पानी चला के खेत पर छोड़ दो, सड़ जाएगा, खाद बन जाएगा। तुमने जलाया तो खरपतवार ही सिर्फ नहीं खत्म हुआ, जो मिट्टी में कर सकते हैं क्या, जो आ, हमारे लिए अच्छे जो जीव होते हैं वो भी मर जाएगा, और साथ में जो न्यूट्रिएंट्स या पोषक पदार्थ वो भी खत्म हो जाएंगे। जैसे केचुए कई बार जमीन के नीचे रहते हैं, मर जाएंगे वो। तो जलाना कोई सॉल्यूशन नहीं है। और तू बहुत समझदार हो गया, मैं तेजू देख रहा हूँ, तेजू नाम हो, हो गया बहुत तेज है। आओ अगला, निम्नलिखित में से किसके कारण वाष्पोत्सर्जन की दर में वृद्धि होगी? एक पेड़ में वाष्पोत्सर्जन की जो भी है यह वृद्धि कैसे होगी? हाँ तो चुप होके पढ़ ले बच्चा, पढ़ ले मेरे शैतान बच्चा। और तू ना पढ़ेगा तो अभी पिटाई करूंगा मैं, पढ़ेगा ना ना पिटाई कर दूंगा मैं। ये देखो पत्ती है, ये क्या है, पत्ती है। तो मेरे बच्चे यदि बात की जाए पत्ती में ये छोटे छोटे ऐसे क्या होते हैं, संरचनाएं पाए जाते हैं, ठीक है ना। और ये जो संरचना है इसे कहते हैं स्टोमाटा, पर्णरंध्र। तो मेरे बच्चे यहां से क्या होगा, पानी वेपर या वाष्प बन के निकलता है।
तो यदि मेरे बच्चे यदि पत्ती की चौक कर सकते हैं क्या होगा, सरफेस एरिया बढ़ाओगे तो मेरे बच्चे वाष्पोत्सर्जन होगा, ठीक है। दूसरा यदि बात की जाए तेज हवाएं चलेंगी तब भी वाष्पोत्सर्जन तेजी से होगा, तो यहाँ पे यदि बात कर सकते हैं ए और सी होगा, मतलब अठारह का यदि बात कर सकते हैं यहाँ पे क्या हो जाएगा, बी आंसर सबसे बेस्ट आंसर होगा। कौन बोला सी? अभी मैं कटाई कटाई करूंगा उसकी, सी बोला जिसने, ठीक है ना भैया। पेड़ की ऊंचाई मतलब जिस पेड़ की ज्यादा ऊंचाई वाष्पोत्सर्जन ज्यादा होगा, बदमाश कहीं के, ऐसा कहीं नहीं है। चलो तो मेरे बच्चे जो बता रहे हैं यही मानो, जितनी चौड़ी पत्ती होगी उतना ज्यादा वाष्पोत्सर्जन होगा। दूसरी चीज, जितना चौड़ी पत्ती उतना ज्यादा स्टोमाटा या पर्णरंध्र होंगे, इसलिए वाष्पोत्सर्जन ज्यादा होगा। तेज हवा चलेगी जो कर सकते हैं पेड़ की पत्ती से टकराएगी तो क्या होगा, पत्ती के ऊपर से जो वाष्प पानी है वो तेजी से वाष्प बन के उड़ेगा। अब देख लो, कल ही ये क्वेश्चन कराया था, देखो दो हज़ार इक्कीस में यही क्वेश्चन फिर पूछ दिया गया कि मेरे बच्चे यदि बात कर सकते हैं क्या, ये क्वेश्चन आपका देखा था नाइनटीन या कर सकते हैं उन्नीस नंबर का। सिंपल सी बात है मेरे बच्चे कर सकते हैं क्वेश्चन, सोचिए विचारिए बताइए। तो मेरे बच्चे यहाँ पे यदि बात की जाए तो क्या हो सकता है, सोच के विचार के दी गई जानकारी के आधार पर मिट्टी के प्रकार की पहचान करें। तो बताएं एक्स वाई जेड, ये कुछ लक्षण दिए गए मिट्टी के। परकोलेशन रेट हाई है, मतलब उससे पानी कर सकते हैं ज्यादा वो चलेगा। एरेशन मतलब उचित मात्रा में उसमें वायु है, तो मेरे बच्चे ये कर सकते हैं क्या होगा, ये मतलब पानी अच्छे से तेजी से नीचे आएगा, ये सैंड या बालू में होता है। अब इसके अलावा यदि बात कर सकते हैं एरेशन मतलब वायु, वायु के जो बालू के कण होते हैं, स्पेस ज्यादा इसलिए इसमें वायु मतलब एयर तो होगा। वाटर होल्डिंग कैपेसिटी, मेरे बच्चे बालू कभी भी पानी को ज्यादा देर तक रोक नहीं सकता, तो ये लो होगा, तो ये मेरे बच्चे लोमी सॉइल ये जो भी है देख लेना। आगे देखो, identify the plant based on the following adaptation, निम्नलिखित अनुकूलन के आधार पर पौधों की पहचान कीजिए। तनों और पत्तियों पे मोटी मोम की मोमी परत होती है, पत्तियां सुई के आकार की होती हैं। शीघ्र पतन से are said snob rapidly, मेरे बच्चे यदि बात की जाए पत्तियां शीघ्र झड़ जाती हैं। हमारे टाइपिस्ट जी ना जो न कराए भैया, ये देखो भैया यहाँ पे भैया देखो शीघ्र पत्तियां शीघ्र पत्तियां झड़ जाती हैं, शीघ्र पतन करा दिया।
अब मैं क्या कहूं, तो भैया यहाँ पे देखो शीघ्र पत्तियां झड़ती हैं तो शीघ्र पतन हो गया, बहुत बढ़िया। पत्तियां आर फ्यूगर लाइक, मतलब पत्तियां यदि बात कर सकते हैं तो मेरे बच्चे क्या वो थोड़ी सी मांसल टाइप की होती हैं। स्टेम्स have holes, मेरे बच्चे यदि बात कर सकते हैं जो तने हैं उसमें कर सकते हैं छिद्र भी होते हैं। सोचिए, विचारिए, बताइए ये किसके किसके बताए गए हैं। तनों और पत्तियां मोटी होती, ये तो समझ गए होंगे। पत्तियां सुई के आकार की होती हैं और शीघ्र झड़ जाती हैं। तो सोचिए, और कर सकते हैं पत्तियां फ्यूगर लाइक मतलब फूली हुई होती हैं, ठीक है ना। स्टेम्स have holes, और तनों में कर सकते हैं क्या, छिद्र आपका पाया जाता है। चलिए मैं बता, मेरे बच्चे त, तने और पत्तियां मोटी मोम मो, मतलब होती है, थिक वैक्स कोटिंग, तो ये मेरे बच्चे कर सकते हैं क्या होगा, कैक्टस होगा। इसके अलावा जो कॉनिफर्स होते हैं, आप जम्मू कश्मीर में जाओगे तो जो भी पौधों की पत्तियां ऐसी नुकीली लंबी लंबी होती हैं, ठीक है ना, और शीघ्र झड़ जाती हैं जो भी, तो ये कॉनिफर्स हो जाए, जैसे चीड़ हो गया। इसके अलावा पत्तियां फ्यूगर लाइक होती हैं, मतलब मेरे बच्चे यदि बात की जाए तो जो पत्तियां हैं ये मतलब थोड़ी सी मांसल जो भी फूली हुई टाइप की होती हैं, तो ये मेरे बच्चे जैसे हाइड्रीला, तो ये कह सकते हैं हाइड्रीला हो गया। और तने में यदि बात की जाए छोटे छोटे छिद्र होते हैं, तो ये कौन सा हो जाएगा, सिंपल सी बात है, कह सकते हैं ये आपका लोटस, ठीक है ना। तो इसका क्या आंसर हो सकता है, आपका बी आंसर हो सकता है। अच्छा, बी फॉर बसरा, ओहो बसरा। चलो अगला मेरे बच्चे, which of the following is is an observation, इनमें से कौन सा एक अवकलन होगा। Genetic heredity is enclosed in the nucleic acid D N A और आर एन ए। मेरे बच्चे बात की जाए अनुवांशिक जो कर सकते हैं अन, ये क्या होता है, सिंपल सी बात है, ये आपके न्यूक्लिक एसिड के अंदर होता है। ये मेरे बच्चे यदि बात कर सकते हैं ये निष्कर्ष होगा, अवलोकन नहीं हो सकता। Sky appears blue as blue light scattered more than other colour. Particles in the liquid and more randomly becomes but they are bombarded by other moving. मतलब कह सकते हैं तरल पदार्थ में कण बेहतरीन ढंग से मतलब जो भी मूव करते हैं वो अन्य चलती मतलब जो भी कणों द्वारा टकराते हैं। Current carrying wire create a magnetic field around it. मतलब मेरे बच्चे बात की जाए एक करंट जो भी कर सकते हैं, आ, ये करंट मतलब एक तार है, इसमें विद्युत धारा प्रवाहित किया है तो ये मैग्नेटिक फील्ड उत्पन्न करेगा। मेरे हिसाब से यदि बात कर सकते हैं तो क्या डी ऑप्शन के होने के चांसेस।
इसमें से देखो भैया ये ऊपर के तो बिल्कुल गलत, सी और डी में से कोई एक सही होगा। सोचिए सोचिए। और current carrying wire creates a magnetic field around it, ठीक है ना। सोचिए इनमें से कौन सा ऑब्जर्वेशन होने के चांसेस हैं। तो मेरे बच्चे यहां पे देखो, ये हम सभी को पहले से पता है, यदि हम वो एक्सपेरिमेंट करें चाहे ना करें तब भी पता है कि मेरे बच्चे बात कर सकते हैं जो करंट कैरिंग वो है तार है, इसमें एक विद्युत धारा उत्पन्न करेगा, ये प्रयोगों द्वारा है। परंतु यदि बात की जाए particles in the liquid, liquids more randomly, मतलब लिक्विड के मतलब जो पार्टिकल्स है इधर उधर गति कर रहे हैं, but they are bombarded by other. तो मेरे बच्चे यदि बात करें लिक्विड के जो पार्टिकल इधर उधर गति करते हैं, ये आपस में क्या करते हैं, टकराते हैं। ये यदि बात की जाए तो मेरे बच्चे ऑब्जर्वेशन है, अवलोकन है, ठीक है ना। चले ये खत्म। अब भैया आज के आज दो हज़ार इक्कीस खत्म, दो हज़ार ये इकतीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस का, इसके बाद कल बाईस का खत्म, उसके बाद एन सी ई आर टी। बी क्यों सही भैया, सोचो। चलो आओ, ये क्वेश्चन तुम्हारा दो हज़ार उन्नीस में भी था, याद करो, और फिर यही क्वेश्चन रिपीट हुआ है। वाई क्या एक प्लांट है which does not have chlorophyll and what could be Y। मेरे बच्चे कह सकते हैं वाई क्या है, एक पौधा है जिसमें पर्णहरिम नहीं पाया जाता है, और कहा जाता है इसके जो तने हैं पीले होते हैं, इसके तने क्या होते हैं, पीले होते हैं, और इसमें सफेद रंग के फूल होते हैं। ये पौधों को चारों तरफ से छाप लेता है। तो मेरे बच्चे ये क्या है, कसकूटा है। ये जो पौधा है ये कौन सा होगा, कसकूटा होगा। चले चलो अगला, which of the following statement is correct। मेरे बच्चे यदि बात कर सकते हैं इनमें से कौन सा, यदि बात की जाए कथन सही होगा। देखिए, सुनिए और बताइए।
बताओ। Assimilation of food take place in large intestine, मतलब कह सकते हैं कि भोजन का स्वांगीकरण ये बड़ी आंत में होता है, कभी नहीं होता, कभी नहीं होता है। तो कौन सा, ये तो बिल्कुल गलत। Large intestine is a finger like projection, कभी नहीं। विलाई जो प्रोजेक्शन होता है स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है, ये भी गलत है। Large intestine is wider and shorter than small, मतलब बड़ी आंत जो होती है ये क्या होती है, ऐसे कुछ मोटी होती है इसकी नली, परंतु छोटी आंत की पतली। तो ये मेरे बच्चे ही कर सकते हैं क्या, ये सही हो सकता है। Absorption of digested food take place in large intestine, गलत। अगला मेरे बच्चे यदि बात की जाए क्वेश्चन नंबर क्या की जाए, अगला जो क्वेश्चन है इसको देखिए, सुनिए, समझिए, विचारिए और बताइए। मेरे बच्चे यहाँ पे क्या है कि रेशम कीट के जीवन चक्र और रेशम के रेशों का उत्पादन के संबंध में निम्नलिखित में से यदि बात की जाए,
ठीक है सर।
ठीक है ना, निम्नलिखित में से यदि बात की जाए कौन सा स्टेटमेंट या कथन सत्य नहीं है, सोचिए, विचारिए और बताइए। पहला, silk fibre are protein secreted by the caterpillar. Silk तो भैया फाइबर एक कर सकते हैं, क्या होती है, सिंपल सी बात है, प्रोटीन से बनती है। Silk yarn is obtained from the cocoon of the silk moth, ये भी यदि बात कर सकते हैं। चलो, larva of silk moth is called caterpillar. सोचिए, विचारिए और बताइए।
बताओ मेरे बच्चे यहाँ पे। तो देखो भाई सिल्क फाइबर यदि बात की जाए, एक पर कर सकते हैं प्रोटीन से बना होता है, सेरिसिन प्रोटीन। ये कैटरपिलर लार्वा जो भी क्या करेगा, सिक्रेट करेगा। Silk yarn is obtained from the cocoon of the silk moth. तो मेरे बच्चे ये कर सकते हैं, ये बिल्कुल सही है, पर larva of silk moth is called caterpillar बल्कि नहीं करते, बल्कि क्या करते हैं, सिंपल सी बात है, इससे मेरे बच्चे कर सकते हैं क्या, प्यूपा, ठीक है ना। इसके बाद प्यूपा डेवलप इनटू कैटरपिलर, बस। अब ये थोड़ा सा जो भी है देखिए, सुनिए, समझिए, बताइए, और कब तक, जब तक कर सकते हैं शोभित सर नहीं आ जाते तब तक। Helps in movement of the body by the contraction relaxation. ये मेरे बच्चे दो हज़ार इक्कीस में क्वेश्चन पूछा हुआ, फिर दो हज़ार बाईस में भी आ गया। तो मेरे बच्चे कौन सी संरचना है जो कर सकते हैं फैलने सिकुड़ने से शरीर की गति होती है, तो मेरे बच्चे यहाँ पे ए का क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा। Hard structure which forms the skeleton, मतलब कठोर संरचना जो कंकाल तंत्र बनाती है, मेरे बच्चे यहाँ पे कर सकते हैं फोर्थ हो जाएगा। Part of the skeleton which can be bent, मतलब कर सकते हैं कंकाल तंत्र का वो भाग जो मुड़ सकता है, लचीला होता है, तो मेरे बच्चे यहाँ पे कर सकते हैं कार्टिलेज होगा, वन हो जाएगा। ज्वाइंस the chest, मेरे बच्चे ये कर सकते हैं स्पाइनल कॉर्ड है और इधर से रिब्स या पसलियां ऐसे आपस में क्या करती है, केज बनाती हैं, ये रिब केज हो जाएगा मेरे बच्चे यहाँ पे थर्ड ऑप्शन। तो यहाँ पे हो जाएगा टू फोर वन थ्री, कहीं है क्या, तो टू फोर वन थ्री यहाँ पे डी ऑप्शन,
छोड़ो सर,
ठीक है ना। अभी देखो सर आएंगे, उनकी आत्मा आ चुकी है, ठीक है ना।
पांच मिनट से खड़ा हूँ मैं।
अच्छा मैंने ध्यान ही नहीं दिया। आओ एक last question, which of the following gland in human beings secrete more than two hormone. इनमें से कौन सी ग्रंथि है जो कर सकते हैं दो से ज्यादा हार्मोन सिक्रेट करती है? मैं बता देना चाहता हूं इसमें सब के सब करेंगे, इसके लिए जनरल मार्किंग मिला था। और लास्ट एक क्वेश्चन, ये तुम्हें होमवर्क दे दे रहा हूं, ये क्वेश्चन होमवर्क है, which of the following statement is true. मेरे बच्चे ये क्वेश्चन दो हज़ार इक्कीस में भी था और फिर वही क्वेश्चन, पर ढूंढ के आना, कल बताऊंगा। पर उससे पहले एक चीज बोल दूं, आपके मैथ वाले सर आ चुके हैं, कौन, शोभित सर। और फिर एक चीज और, मैथ वाले सर के बाद भवानी सर आएंगे, और फिर आपको सात से दस में फिर मिलेंगे, कौन मिलेंगे, आंचल मैम, शोभित सर मिलेंगे और भवानी सर। तो सात से दस का भी सेशन आपको अटेंड करना है, भूलिएगा मत। तो आज के लिए मेरे बच्चे क्या इतना ही, ठीक है ना।
सिर्फ करनी है।
तो मेरे बच्चे आज के सेशन को यहीं खत्म कर रहा हूं। सर जब तक पीडीएफ वो लगा रहे तब तक मैं भैया बातें कर लूं,
आज हाँ जी बिल्कुल सर,
इसके बाद मैं चला जाता हूं। बाकी यदि कोई क्वेश्चन है, क्वेरीज हो, आप वो कर देना, क्या ऑफलाइन कमेंट में लिख देना। तो भैया जितने भी मेटल्स होते हैं ये क्या होते हैं, ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करके मेटल ऑक्साइड बनाते हैं। और मेटल ऑक्साइड की जब जल के साथ अपक्रिया होती है तो मेरे बच्चे क्या बनेगा, धातु के ऑक्साइड जल के साथ अपक्रिया करके क्षार बनाते हैं। चलो अब सर का समय हो चुका है तो अब मैं जा रहा हूं, ठीक है ना।
thank you sir, thank you.
चलो thank you sir.
Okay, good evening to all of you. जितने भी हमारे विद्यार्थी बेटा सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और बुशरा काजमी जी, अंश कुमार, चांदनी, सपनों की राजकुमारी, कुलदीप चौधरी, तो जितने भी सपनों के राजकुमार हैं राजकुमारी हैं सभी का बहुत बहुत स्वागत है इस क्लास में। और आज की क्लास में क्या होगा, जैसा कि मैंने कल प्रॉमिस किया था आपकी डिमांड के अनुसार, और जो बिल्कुल सही भी थी डिमांड और वो करना भी चाहिए हमको, दो हज़ार इक्कीस और बाईस के CTET का पेपर, उसका सॉल्यूशन वो बेटा आज मैं आपको कराऊंगा। CTET paper second first जनवरी दो हज़ार इक्कीस, ठीक है, एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस का CTET पेपर सेकंड का कंप्लीट सॉल्यूशन आपको दिया जाएगा आज की इस क्लास में। तो जितने भी हमारे विद्यार्थी हैं जल्दी से एक बार जुड़ जाएं। और good evening to all of you, welcome to Exampur. सपनों की इस जंग में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और हमें एग्जामपुर कलम से क्रांति, तो welcome to Exampur. चलो जी आगे बढ़ते हैं। देखो बेटा, ये एक छोटी सी, एक मैं देख रहा था, एक न्यूज पढ़ रहा था, तो उस न्यूज में मुझे नीतू गुप्ता जी का वहां जिक्र हुआ, ठीक है, नीतू गुप्ता, इनका नाम है नीतू गुप्ता, इनका जिक्र हुआ। और जब इनका जिक्र हुआ तो मैंने इनकी स्टोरी पढ़ी, तो मुझे इतना अच्छा लगा इनकी स्टोरी पढ़ के कि आज की क्लास का जो एक थंबनेल में मैंने इनको जगह दी। नीतू गुप्ता जी कौन है? दो हज़ार इक्कीस, दो हज़ार इक्कीस का रामानुजम पुरस्कार जीतने वाली हिंदुस्तान की एक महिला, जिनको गणित का विजार्ड, विजार्ड ऑफ मैथमेटिक्स के नाम से जाना जाता है, यानी कि गणित की एक माहिर योग्य व्यक्ति, ठीक है, तो उनका नाम है नीतू गुप्ता, ठीक है, हाँ सॉरी नीना गुप्ता, ठीक है, नीता गुप्त, नीतू था इनका नाम शायद, है ना। तो ये है। और मैं आपको बताना चाहूंगा कि ये फोटो मैं क्यों लाया, इसके पीछे एक कहानी ये है, छोटी सी बात ये है कि आप ध्यान से देखिए इनको, तो एक सामान्य परिवार की दिखने वाली, एक सामान्य मध्यम परिवार की दिखने वाली जितनी भी हमारी बेटियां हैं, बहनें हैं, ये बिल्कुल वैसे ही दिख रही हैं। कोई ऐसा नहीं है कि हार्वर्ड और कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी वाला लुक हो इनका, कि <laughs> होते हैं ना स्टाइलिश और एक अलग तरह का लुक, ऐसा कुछ भी नहीं है। एक सामान्य मध्यम वर्ग की महिला जो हम अपने घर के आसपास, अपने घर में देखते हैं, अपनी बहन को देखते हैं और अपने परिवार में देखते हैं, तो वैसा ही इनका लुक है और वैसी ही इनकी पारिवारिक जिम्मेदारी और वैसी ही इनकी पारिवारिक चुनौतियां हैं। उस सभी में इन्होंने उस सभी के साथ परिवार को साधते हुए गणित में बेहतरीन योगदान दिया और इतना बड़ा योगदान दिया कि श्रीनिवास रामानुजन पुरस्कार से इनको सम्मानित किया गया। बहुत बड़ी बात है, राष्ट्रपति पुरस्कार इनको मिला था। ठीक है, तो आप लोग भी इन्हीं की तरह हैं। जब ये एक कहते हैं ना कुछ लोग कि भाई गणित जो है वो महिलाएं नहीं समझ सकती, केवल पुरुष ही समझ सकते हैं, तो ऐसे लोगों के गाल पर करारा तमाचा है इस तरह की सफल व्यक्तित्व जो हमें अपने समाज में दिखाई देते हैं, चाहे वो शकुंतला देवी हो चाहे ये हो। तो दोस्तों आपको भी, आपके सामने भी CTET का पेपर है, मैथमेटिक्स आपके सिलेबस का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है, तो आप लोगों को भी यहां से इंस्पायर होना चाहिए और इंस्पिरेशन लेनी चाहिए कि जब नीतू गुप्ता जी जैसी महिलाएं सफल हो सकती हैं तो हम क्यों नहीं हो सकते, हम भी हो सकते हैं। तो चलिए CTET paper second first January two thousand twenty one का एक क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन से शुरू करते हैं। कल की क्लास में आज जितने हो जाएंगे ठीक है, कल की क्लास में मैं आगे का पोर्शन करा के इस पेपर को फिनिश करा दूंगा, ठीक है। तो बेटा क्वेश्चन ये है, तीन नंबर्स आपके सामने दिए गए हैं, एक सौ अट्ठानवे, एक सौ पैंतीस एंड एक सौ आठ। इनके एल सी एम और एच सी एफ का योग पूछ रहा है। एक सौ अट्ठानवे, एक सौ पैंतीस और एक सौ आठ। बेटा जल्दी से इनका एल सी एम निकालो, क्या होगा, ठीक है। ओके, बहुत बढ़िया, तेजस्विनी का आंसर भी आ गया फोर फोर सिक्स फोर, बहुत बढ़िया। देखो बेटा सबसे पहले आप क्या करो, प्राइम फैक्टराइजेशन कर लो, पी एफ निकालो। पी एफ क्या होता है, प्राइम फैक्टराइजेशन, ठीक है। प्राइम फैक्टराइजेशन को निकालने का एक साधारण तरीका तो ऐसा होता है कि भाई आपने टू को एक सौ अट्ठानवे से डिवाइड करा तो निन्यानवे, फिर थ्री से निन्यानवे को डिवाइड किया तो तैंतीस, फिर अगेन थ्री से डिवाइड किया तो ग्यारह, फिर अगेन ग्यारह से डिवाइड किया तो वन। तो आप कह सकते हैं कि two multiply three square multiply eleven, ठीक है। तो ये क्या होता है बेटा, एक सौ अट्ठानवे का प्राइम फैक्टराइजेशन होता है, ठीक है।
एक सौ अट्ठानवे का प्राइम फैक्टराइजेशन होता है। लेकिन जब बच्चे प्रैक्टिस आपकी हो जाती है तो फिर ये सब करने की जरूरत आपको नहीं पड़ती, आप ओरली करने लगते हो। जैसे एक सौ पैंतीस है तो एक सौ पैंतीस आपको समझ में आने लगता है कि पैंतीस का मल्टीप्लाई पैंतीस का मल्टीप्लाई अगर आप थ्री से करेंगे तो एक सौ पैंतीस आएगा, सॉरी एक सौ पैंतीस है ना, तो पैंतालीस का मल्टीप्लाई अगर थ्री से करेंगे तो एक सौ पैंतीस आएगा पैंतालीस का। और पैंतालीस कैसे बनता है? पैंतालीस बनता है भाई नौ गुणा पांच से, यानी सत्ताईस नौ गुणा पांच से बनता है, ठीक है। तो नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस पंजे एक सौ पैंतीस, यानी कि थ्री की power three multiply five, three की पावर थ्री मल्टीप्लाई फाइव क्या होगा आपका वन थर्टी फाइव। अगर ऐसे नहीं समझ में आ रहा तो जैसे मैंने प्राइम फैक्टराइजेशन करा था ऐसे ही आप कर सकते हो, तीन से भाग लगाना, ठीक है, फिर पांच से लगाना, तो तुम्हें तीन तीन बार मिलेगा, पांच एक बार मिलेगा। वन हंड्रेड एट कितना होता है? वो फाइव फिफ्टी फोर का डबल होता है। फिफ्टी फोर किसका डबल होता है? ट्वेंटी सेवन का, यानी थ्री की पावर थ्री मल्टीप्लाई टू की पावर टू, ठीक है, नहीं टू की पावर टू, तीन सत्ताईस, सत्ताईस का डबल करेंगे चौवन, चौवन का डबल करेंगे एक सौ आठ, ठीक है। तो यहां से आपने तीनों नंबर्स के प्राइम फैक्टराइजेशन कर लेते हैं आप यहाँ पे। अब आप क्या करें बेटा, अब आप निकालें सीधे एल सी एम। एल सी एम कैसे निकालेंगे? आप देखिए कि यहाँ पर जितने भी नंबर दिखाई दे रहे हैं, जितने भी प्राइम नंबर्स दिखाई दे रहे हैं, जैसे टू दिखाई दे रहा है, थ्री दिखाई दे रहा है, फाइव और इलेवन, सबको लिख लेते हैं। जितने भी नंबर दिखाई दे रहे हैं दोस्त सबको लिख लेते हैं, सबका आपस में मल्टीप्लाई करते हैं। अब देखते हैं कि टू की हाईएस्ट पावर क्या है, तो टू की पावर टू है बेटा। थ्री की हाईएस्ट पावर क्या है? थ्री की पावर थ्री। फाइव की हाईएस्ट पावर फाइव ही है और इलेवन की इलेवन ही है। तो एल सी एम आपको ये मिल जाता है। ये हो गया दो दूनी चार और तीन तीन नौ तीन सत्ताईस, सत्ताईस दूनी का चौवन, एक सौ आठ, एक सौ आठ मल्टीप्लाई पांच गुणा ग्यारह, तो ये हो गया बेटा पांच सौ चालीस गुणा ग्यारह, ठीक है, पांच सौ चालीस गुणा ग्यारह। तो ये तो आपका एल सी एम यहां से आ गया। पांच सौ चालीस का दस करो तो चौवन सौ और चौवन सौ पांच हजार चार सौ में, यानी पांच हजार नौ सौ चालीस, पांच हजार नौ सौ चालीस के आ गया आपका एल सी एम आ गया। अब आप निकालिए एच सी एफ। एच सी एफ के लिए आप हाईएस्ट कॉमन देखिए, तो देखो टू इसमें है लेकिन इसमें नहीं है, इसलिए टू को छोड़ देंगे। तीन एक ऐसा नंबर है जो तीनों में विराजमान है, तीन की पावर दो, तीन की पावर तीन, तीन की पावर तीन, तो तीन की पावर दो को ले लेंगे। बाकी पांच और इलेवन केवल इन दोनों में अलग अलग हैं। तो एच सी एफ कितना हो गया बेटा, तीन की पावर दो और ये हो गया नाइन। अब वो इनका सम पूछ रहा है तो दोनों को ऐड कर दो, तो जब इन दोनों नंबर्स को ऐड करोगे तो क्या हो जाएगा, फाइव नाइन फोर नाइन, यानी ऑप्शन नंबर थर्ड आपके क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्या हो जाएगा बच्चे, फाइव नाइन फोर नाइन, उनसठ उनचास आपके सवाल का आंसर। एक सिंपल क्वेश्चन था, CTET पेपर सेकंड एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस का सवाल था। जिस बच्चे को ये सवाल करना नहीं आया होगा, जाहिर सी बात है उसकी दो हज़ार इक्कीस की जनवरी बिगड़ गई होगी। फिर दो महीने बाद कोरोना आ गया। ठीक है, तो आपकी भी जनवरी अच्छी गुजरे इसके लिए ऐसे क्वेश्चंस देखो, ऐसे क्वेश्चंस आपको आने चाहिए। चलो बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलो किसी का आंसर आया बेटा दूसरे वाले का? एक बार फिर से बता दो, बुसरा काजमी कह रही है एक बार फिर से बता दो बेटा। बुसरा देख कुछ नहीं करते, तीन नंबर है one ninety eight, one thirty five, one hundred eight. सबसे पहले प्राइम फैक्टराइजेशन कर लेना, ठीक है। जैसे वन हंड्रेड एट का कितना है, तीन की घात तीन गुणा दो की घात दो। अगर समझ में नहीं आ रहा तो खुद कॉपी पे करके देख लेना, ऐसे ओरल नहीं कर पा रहे तो पेपर पे करके देखना। टू का पावर वन फिफ्टी फोर टाइम्स, आधा करना सत्ताईस, तीन से करोगे तो नौ, फिर तीन से करोगे तो तीन, फिर तीन से करोगे तो एक, दो दो बार है, तीन तीन बार है, दो दो बार है, तीन तीन बार है, ऐसे कर लो। एल सी एम कैसे निकालते हैं, हाईएस्ट पावर देखो टू थ्री फाइव इलेवन, चार नंबर दिखाई दे रहे हैं इसमें, दो तीन पांच और ग्यारह, बाकी तो ये चार के बाद रिपीट ही है, इन्हीं नंबर का रिपीटेशन है। तो केवल मूल जो संख्या है वो कितनी है, चार है, दो तीन पांच ग्यारह, वो चारों नंबर लिख लो। फिर देखो दो की हाईएस्ट पावर क्या है, दो की घात दो, तीन की हाईएस्ट पावर तीन की पावर तीन, सबका मल्टीप्लाई कर लो तो एल सी एम आ गया। एच सी एफ में देखो वो कौन सा नंबर है जो सबसे ज्यादा बार कॉमन है, तो थ्री की पावर टू इसमें भी है, इसमें भी है, इसमें भी है, तो थ्री की पावर टू एच सी एफ आ गया। ठीक है, ऐसे हम इसको करते हैं। बेटा ये क्वेश्चन करो, देखो सिंपल बहुत आसान क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को समझने के लिए एक बात, दो तीन बातें समझ लो। सबसे पहले अगर x upon y divide by a upon b होता है तो हम इसे सॉल्व करते हैं। x upon y divide change हो जाता है मल्टीप्लाई में, a upon b change हो जाता है b upon a में। ये पहला रूल तो इसमें ये लग रहा है, ठीक है। दूसरा रूल मैथमेटिक्स का क्या लग रहा है कि अगर under root x upon under root y है तो बेटा under root x upon y हो जाता है। वैसे ही समझना, ठीक है, ये दूसरा रूल इसमें इंप्लीमेंट हो रहा है। ठीक है, दूसरी चीज, अगर under root x multiply under root y है तो क्या हो जाता है, under root x multiply y। ये इसमें तीसरा रूल लग रहा है, तीन रूल लग रहे हैं, बस इन तीन रूल का इस्तेमाल करो। तो ये क्या हो जाएगा, सीधे under root four fifty upon three thirty eight multiply two forty five ऊपर चला जाएगा और वन ट्वेंटी फाइव नीचे चला जाएगा। ठीक है, इस तरीके से आप सीधे इसको बेटा कन्वर्ट कर सकते हैं, है ना। दोबारा बता देता हूं बेटा, दोबारा बता देता हूं, देखो दोबारा देख लो, कोई बात नहीं। सबसे पहले इसको समझो, मैंने आपको क्या कहा था, under root x upon under root y है। ठीक है, अंडर रूट एक्स, ये वाला सेकंड केस देखो तो under root x upon y हो जाता है, यानी कि under root four fifty divide by three hundred thirty eight हो जाता है। यहां तक कर लोगे आप, फिर डिवाइड, अब इसको लिखो under root one twenty five divide by two forty five हो जाता है। यहां तक कर लिया आपने। अब आप एक बात जानते हो, ठीक है, अब हम इसको जब सिंप्लीफाइड करेंगे तो ये दो अंडर रूट को एक अंडर रूट में कन्वर्ट कर देंगे। ठीक है, एक अंडर रूट में कन्वर्ट कर देंगे। Four fifty upon three thirty eight तो सेम रहेगा, ये जो डिवाइड का साइन है ये मल्टीप्लाई में कन्वर्ट हो जाता है, और ये जो वन ट्वेंटी, जब आप डिवाइड को मल्टीप्लाई में कन्वर्ट करते हैं तो ये फ्रैक्शन उल्टी हो जाती है, टू फोर्टी फाइव ऊपर चला जाएगा और वन ट्वेंटी फाइव बेटा नीचे आ जाएगा। अब पच्चीस से काटो, देखो पच्चीस से कट जाएगा ये पांच बार, और पच्चीस से साढ़े चार सौ कटेगा एक बार, अठारह बार कट जाएगा। ठीक है, कितनी बार कटेगा, अठारह बार कट जाएगा। अब आप फिर इसे काटो, ठीक है, टू फोर्टी फाइव है और ये है आपका आठ और तीन ग्यारह और तीन चौदह और चार दो छह और पांच ग्यारह, यानी कि फाइव से इसे डिवाइड करके देखो। ठीक है, तो फाइव पांच चौक बीस उनचास, उनचास हो गया। और अब इसे दो से काट के देखो तो दो से अठारह नौ बार, और ये कट जाएगा बेटा एक सौ उनहत्तर बार। तो आपको क्या वैल्यू क्या मिलती है, इसको अगर मैं यहाँ पर लेकर जाऊं तो मुझे फाइनल ये वैल्यू मिलती है, ऊपर रहता है nine multiply forty nine divide by one sixty nine. जब बाहर निकालेंगे तो अंडर रूट नौ निकलेगा बेटा तीन, अंडर रूट फोर्टी नाइन निकलेगा seven, under root one sixty nine निकलेगा तीन, तो ट्वेंटी वन अपॉन थर्टीन ये आपके क्वेश्चन का आंसर हो गया। इक्कीस बट्टे तेरह ऑप्शन नंबर थर्ड आपके क्वेश्चन का आंसर हो गया। क्या हो गया बेटा, इक्कीस नौ इक्कीस बट्टा तेरह। ठीक है, तो ये था क्वेश्चन नंबर हमारा सेकंड। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड पे चलते हैं बेटा। एक्चुअली क्या है ना, पेपर है नजदीक, तो मैं कोशिश कर रहा हूं कि एक पेपर जो है वो तीन दिन में ना खत्म होकर दो दिन में खत्म हो जाए। ज्यादा से ज्यादा पेपर करा दें, अगर एक पेपर भी एक्स्ट्रा करा दिया उसमें से एक सवाल भी आ गया तो बेनिफिट ही होगा, इसलिए थोड़ी सी मैं स्पीड को बढ़ाने की कोशिश कर रहा हूं। देखिए ये क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को एक बार करके देखें। CTET paper second first जनवरी दो हज़ार इक्कीस का ये सवाल है। ए की वैल्यू दी हुई है फाइव अपॉन इलेवन, ए की वैल्यू दी गई है फाइव अपॉन इलेवन। आपको आइडिया लगेगा कि आपका जो पेपर होगा वो ऐसे ही पेपर आएगा, ऐसे ही क्वेश्चंस का सेट देखने को मिलेगा, ठीक है। बहुत छोटी छोटे उसमें लॉजिक लग रहे होंगे। चलो अब आपसे पूछ रहा है कि इसकी वैल्यू क्या होगी। बेटा वो आपसे पूछ रहा है कि इसकी वैल्यू क्या होगी, इस तरह से आपके सामने कंडीशन रख दी। एक बार ट्राई करके देखें, एक पेपर एक दिन में करें। एक पेपर एक दिन में कैसे करेंगे, क्योंकि हमारे मैं एक्चुअली क्या है ना, पेपर वन भी पढ़ाता हूँ और पेपर वन की मेरी ऑलरेडी दो क्लासें होती है, एक सुबह ग्यारह बजे होती है, एक शाम को सात बजे होती है। और पेपर टू के लिए मैं एक घंटा देता हूँ, ठीक है, पांच से छह। फिर उसके अलावा मैं पेड बैचेस में भी पढ़ाता हूँ, तो सात मेरी क्लासेस ओवरऑल पूरे दिन में होती हैं, ठीक है। लेकिन आप चिंता ना करें, इस सैटरडे इस ट्यूसडे को मैंने मैराथन रखी हुई है, सत्ताईस को तीन घंटे की है मैराथन, यानी चार घंटे की है। अभी मैसेज आया है मेरे पास, शायद पता नहीं मेरे को, तीन से चार घंटे, तीन घंटा मिनिमम होगा, तीन चार घंटे की मैराथन है। उसमें मैं आपके पेपर टू को ही फोकस करूंगा, ज्यादातर क्वेश्चन पेपर टू के ही रखूंगा, हालांकि वो मिक्स्ड है लेकिन कराऊंगा पेपर टू के ही क्वेश्चन, ठीक है। तो कर देंगे, कोई नहीं। अगर मैं बेटा तीस क्वेश्चन ना एक घंटे में मुश्किल से हो पाते हैं, जब अगर मैं एज अ टीचर ना एज ए स्टूडेंट करूं तो, तो मैं उड़ा दूंगा, पंद्रह मिनट लगते हैं मुझे पूरे पेपर को करने में। लेकिन एज अ टीचर तो आपको हर स्टेप थोड़ा सा बता के करना पड़ता है ना, आप एक एक स्टेप छोड़ नहीं सकते, ठीक है। देखो a plus B का पावर माइनस वन है तो one upon a plus b हो गया, माइनस वन नीचे चला गया तो ये प्लस वन हो गया, ठीक है। ऐसे समझे आप, अगर x की पावर माइनस वन है तो ये वन अपॉन एक्स हो जाता है, ये रूल लग रहा है मेरे भाई। देखो सिंपल जो सर्ड्स इंडिसेस की कॉन्सेप्ट है ना, उन्हीं का इस्तेमाल करना है आपने, वो भी तीन चार गिनी चुनी, ठीक है। तो देखो x की पावर माइनस वन है तो वन अपॉन एक्स हो जाता है, तो a plus B की पावर माइनस वन है तो one upon a plus b हो गया, ठीक है। और ये क्या हो गया, one upon a plus one upon b हो गया। फिर one upon a plus b multiply, यहां से मैंने ए बी कॉमन ले लिया, मतलब ए बी एल सी एम ले लिया, ए से ए कट गया, ऊपर क्या रह गया बी, और यहाँ क्या रह गया बेटा ए रह गया।
क्या रह गया ऊपर, ए रह गया। चलो थोड़ा तेजी से करते हैं, ऊपर क्या रह गया, ए रह गया, है ना। अब देखो ये ए प्लस बी है, ये प्लस बी है, दोनों आपस में कट गए, बचा क्या, वन अपॉन ए बी बचा। क्या बचा, वन अपॉन ए बी बचा। यानी कि आपको क्या बताना है, आपको ये बताना है one upon five upon eleven multiply three upon seven, तो ये हो गया बेटा सतहत्तर बट्टे पंद्रह। इतना समझ लेना, थोड़ा सा मैंने एक स्टेप उड़ा दिया इसमें से, ठीक है। मतलब मैंने क्या किया, पांच की गुणा तीन में की पंद्रह, ग्यारह की गुणा की तो सतहत्तर, पंद्रह बट्टा सतहत्तर था। अगर one upon x upon y है तो वो क्या हो जाता है, वाई अपॉन एक्स हो जाता है। ये दूसरा रूल इसमें इंप्लीमेंट हो रहा है, ठीक है। तो पांच दिया पंद्रह, ग्यारह सत्तर सतहत्तर, पंद्रह बट्टे सतहत्तर था, उल्टा हो गया क्या हो गया, सतहत्तर बट्टे पंद्रह। ऑप्शन नंबर फोर बेटा सभी बच्चों का बिल्कुल सही जवाब है, ठीक है। चले अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर हिंदी में लूं इंग्लिश में लूं, दोनों में मेरे पास, ये इंग्लिश में है, ये हिंदी में है, ये इंग्लिश में है। पहले हिंदी इंग्लिश वाले बच्चे एक बार स्क्रीनशॉट ले लो बेटा इसको, ठीक है। मैं फिर हिंदी में बताता हूँ क्योंकि हिंदी की ऑडियंस हमारे पास ज्यादा है। एक बार इसको इंग्लिश वाले बच्चे इसका स्क्रीनशॉट ले लें, ठीक है, क्योंकि इंग्लिश वाले भी हिंदी समझ सकते हैं पर हिंदी वालों को इंग्लिश में दिक्कत आती है लैंग्वेज पार्ट पे, ठीक है। देखो क्वेश्चन क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन प्राकृतिक संख्याओं के बारे में सत्य नहीं है। नेचुरल नंबर समझते हैं आप, नेचुरल नंबर्स काउंटिंग नंबर्स होते हैं। नेचुरल नंबर्स क्या होते हैं बेटा, काउंटिंग नंबर्स होते हैं, काउंटिंग नंबर्स जिसे हम नेचुरल नंबर्स कहते हैं। और इसमें एक बहुत अच्छी बात भी मैं बताना चाहूंगा, आजकल बड़ा घुमा घुमा के सवाल पूछ रहे हैं, इसी में एक छोटी सी कॉन्सेप्ट समझ लो। एक होता है कार्डिनल नंबर, एक होता है ऑर्डिनल नंबर और एक होता है दोस्त नॉमिनल नंबर, ठीक है। ये आपका दो हज़ार इक्कीस का ही पूछा गया क्वेश्चन है। ये तीन तरह के नंबर होते हैं, एक बार इनको इनके बीच का अंतर समझ लो। हालांकि ये क्वेश्चन का पार्ट नहीं है, लेकिन मैं आपको थोड़ा एक्स्ट्रा एडिशनल इंफॉर्मेशन दे रहा हूं, हो सकता है ये आपके पेपर में काम आ जाए। हो सकता है कि वो यहाँ पर प्राकृतिक संख्याओं की जगह कार्डिनल नंबर लिख के दे दे। देखो कार्डिनल नंबर वो नंबर्स होते हैं जो गिनने के लिए इस्तेमाल होते हैं, ठीक है। जैसे एक क्लास में पचास बच्चे बैठे तो आप गिनना शुरू करते हो एक दो तीन चार पांच, तो ये सारे नंबर क्या है, कार्डिनल नंबर्स। तो कार्डिनल नंबर्स क्या होते हैं बेटा, काउंटिंग नंबर्स होते हैं। गिनने वाली संख्या क्या कहलाती हैं आपकी, कार्डिनल नंबर्स कहलाती हैं। दूसरे होते हैं ऑर्डिनल नंबर्स। ये क्या होते हैं, ऑर्डिनल नंबर्स होते हैं रैंक, रैंक जैसे ऐसे समझो, जैसे यहां बैठा हुआ है ए, यहां बैठा हुआ है बी, यहां सी, यहां डी, यहां ई, यहां एफ, ऐसे सीरियल ऑर्डर में छह बच्चे बैठे हुए हैं A B C D E, ठीक है। अब मैं आपसे कहूं कि सी की रैंक क्या है, मैं आपसे कहूं कि सी की रैंक क्या है, तो आप कहते हैं कि सर सी की जो रैंक है वो लेफ्ट से थर्ड है। क्या है रैंक? थर्ड है। सी की रैंक क्या है? थर्ड। तो ये जो आपने नंबर बताया ना थर्ड, ये थर्ड रिप्रेजेंट करता है ऑर्डिनल को। किसको रिप्रेजेंट करता है? ऑर्डिनल नंबर को। ये लिख लेना बेटा, ये आज तक कभी पूछा नहीं गया, लेकिन दो हज़ार बीस दो हज़ार इक्कीस के पेपर में पूछा गया है, वो भी CTET पेपर वन में पूछा गया है। लेकिन ये इतनी अच्छी कॉन्सेप्ट है कि पेपर टू में भी पूछ सकता है। पेपर टू में हालांकि नहीं पूछा गया है, पेपर वन का सवाल है। कल मैं एक डाउट करा रहा था, उसमें क्वेश्चन आया था, ठीक है। लेकिन ये पेपर टू के लिए भी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। नॉमिनल नंबर समझ लो क्या होते हैं। नॉमिनल नंबर होते हैं जैसे पिन कोड आपने सुना है, पिन कोड, जैसे मैं अलीगढ़ से हूं तो हमारे अलीगढ़ में एक पिन कोड होता है बीस बाईस अस्सी, ठीक है। अब अलीगढ़ के पास कोई दूसरी जगह है, वहां का पिन कोड है बीस बीस जीरो एक, ठीक है। जैसे गाजियाबाद का पिन कोड है चार सौ चौहत्तर जीरो जीरो चार। तो ऐसे सिक्स डिजिट के पिन कोड नंबर होते हैं। तो आपका पिन कोड नंबर हो गया या फिर आपका मोबाइल नंबर हो गया। अब आपसे पूछ ले पेपर में कि एक लड़की है जिसका नाम आयुषी है, उसका फोन नंबर ऐसे कुछ लिख के दे दिया उसने nine eight seven five six four three two one zero ऐसे। फिर आपसे पूछा गया कि ये किस प्रकार का नंबर है, तो आप क्या जवाब देंगे, कार्डिनल, ऑर्डिनल या नॉमिनल? तो आपका आंसर होगा मेरे भाई नॉमिनल होगा बेटा। क्या होगा? नॉमिनल आपका आंसर हो जाएगा। तो नॉमिनल में क्या आ जाता है आपका? पिन कोड आ जाता है, और पिन कोड के साथ आपका बेटा मोबाइल नंबर भी आ जाता है। क्या आ जाता है? मोबाइल नंबर, पिन कोड, ये सब क्या होते हैं आपके नॉमिनल। मुझे उम्मीद है कि तीनों तरह के नंबर आपको समझ में आ गए होंगे, ठीक है। अब आप समझेंगे, देखो ये बड़े काम की चीज है जो मैंने आपको बताई है, इसको अपनी कॉपी पे नोट कर लेना। और अगर देखो तुम लोग ना एक बार टेलीग्राम पे जुड़ जाओ, तो मैं एग्जाम टाइम चल रहा है तो मैं पी पी टी दे दूंगा तुमको, यही बोर्ड पी डी एफ, तो उससे तुमको नोट्स नहीं बनाने पड़ेंगे, हेल्प मिलेगी। प्रत्येक अभाज्य संख्या एक विषम संख्या होती है। बेटा एक बात याद रखना, सबसे पहली जो प्राइम नंबर होता है ना वो दो होता है, और दो कैसा है? इवन नंबर है भाई। सबसे पहला प्राइम नंबर दो है, फिर तीन आता है, फिर फाइव आता है, फिर सेवन आता है, फिर इलेवन आता है, थर्टीन आता है, सेवनटीन, नाइनटीन, ट्वेंटी थ्री, ऐसे इनफाइनाइट तक होते हैं। तो सबसे पहला ही आपको जो अभाज्य संख्या है वो सम संख्या मिल गई, तो ऑप्शन नंबर ए तो इसका आंसर हो ही नहीं सकता। अच्छा, कौन सा सत्य नहीं है? ओके, ये पूछ रहा है कि प्राकृतिक संख्याओं के बारे में कौन सी बात सच नहीं है। प्रत्येक अभाज्य संख्या प्रत्येक अभाज्य संख्या एक विषम संख्या होती है, ये बात सच है कि झूठी है? ये बात तो सच है, पर वो पूछ रहा है कि सच नहीं है, ठीक है, इसलिए आंसर नहीं होगा। सभी सम संख्याएं भाज्य संख्याएं होती हैं, सभी सम संख्याएं भाज्य संख्या होती हैं, नहीं मेरे भाई। देखो दो दो ही क्या है आपका इवन नंबर होता है, पर वो भाज्य नहीं होता, अभाज्य होता है, ठीक है। भाज्य वो संख्याएं होती हैं जो कि अभाज्य संख्याओं से मिल से मिलकर बनती है। जैसे दो दो प्राइम नंबर है, अभाज्य संख्या है, ये एक से कटेगा, स्वयं से कटेगा। तीन प्राइम नंबर है, लेकिन जब दो की गुणा तीन से करते हैं तो छह जो बनता है वो कंपोजिट नंबर है, अभाज्य संख्या है। तो ये भी पॉइंट हमारा गलत हो गया, ठीक है। सभी सम संख्याएं भाज्य संख्याएं होती हैं, नहीं मेरे भाई, दो अभाज्य संख्या है और वो सम होती है। दो अभाज्य संख्याओं का योग सदैव एक सम संख्या होती है। दो अभाज्य संख्याओं का योग, जैसे तीन एक अभाज्य संख्या है और पांच एक अभाज्य संख्या है, इनका जोड़ आठ आ रहा है, लेकिन जब दो और तीन को जोड़ेंगे तो पांच आ रहा है। तो दोनों दो अभाज्य संख्याओं का योग जो है वो सदैव एक सम संख्या होती है, विषम संख्या होती है, हम नहीं कह सकते, ये बात भी गलत हो गया, ठीक है, क्योंकि तीन और पांच आठ भी है, दो और तीन पांच भी है। यदि एक सम संख्या को दो से विभाजित किया जाता है तो भागफल सदैव विषम होता है। यदि एक सम संख्या को भाई सोलह को अगर दो से डिवाइड करोगे तो रिजल्ट कितना आ रहा है, भागफल कितना आ रहा है, आठ आ रहा है। तो वो कह रहा है कि भागफल सदैव विषम होता है, ऐसा जरूरी तो नहीं है, सम होगा भाई, विषम क्यों होगा? ये चारों ही ऑप्शन क्या है बेटा, गलत है। तो वो कह रहा है कौन सा सत्य नहीं है, ए बी सी डी चारों ही ऑप्शन सत्य नहीं है। ऑप्शन नंबर थर्ड इसका आंसर हो जाएगा। ये थोड़ा पेपर पैटर्न बदल दिया है दो हज़ार इक्कीस बाईस से। पहले क्या था, क्वेश्चन होता था, चार ऑप्शन होते थे, अब क्या कर दिया उसने, क्वेश्चन देता है फिर चार ऑप्शन देता है, फिर पूछता है कि पहला सही है कि दूसरा सही है कि पहला और दूसरा सही है। बच्चों को कभी कभी मुश्किल लगता है, लेकिन ये आसान कर दिया उन्होंने एग्जामिनर ने, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन आपका भी इंग्लिश में ही है, ये आइडेंटिफाई the correct statement, इसको सही स्टेटमेंट आपको पहचानना है। इंग्लिश वाले बच्चे इसका स्क्रीनशॉट लेकर एक बार करके देखें क्वेश्चन को। मैं इसको हिंदी में कन्वर्ट कर रहा हूं, वन टू थ्री। चलो ये क्वेश्चन आपके सामने है, सभी सही कथन की पहचान कीजिए। किन्हीं दो पूर्णांक ए और बी के लिए ए गुणा माइनस बी सदैव ऋणात्मक होता है, दो ऋणात्मक पूर्णांकों का अंतर धनात्मक नहीं हो सकता। For any two integers a and b, a multiply minus b is always negative. सही पहचानिए। Difference of two negative integers can not be positive. देखो जी पहले वाले को समझो, गंदा वाला गलत हुआ, फैजान कह रहे हैं गलत हो गया हमारा, तो कोई बात नहीं फैजान, ठीक है। कहते हैं ना कि गलतियां गलती करो गलतियां करो, एक बार नहीं हजार करो, पर इतना हमेशा ध्यान रखो कि एक गलती एक ही बार करो, ठीक है, दोबारा नहीं होनी चाहिए गलती। किन्हीं दो पूर्णांक ए और बी के लिए ए मल्टीप्लाई माइनस बी, तो ये माइनस ए बी होगा। दूसरा कहता है दो ऋणात्मक पूर्णांकों का अंतर, जैसे माइनस टू माइनस माइनस तीन, तो कितना हो गया माइनस टू प्लस थ्री, तो ये प्लस वन हो गया। तो कह रहा है दो ऋणात्मक पूर्णांकों का अंतर धनात्मक नहीं हो सकता। अरे बिल्कुल हो सकता है, देखो माइनस टू और माइनस थ्री का डिफरेंस निकाला तो प्लस वन आ गया, तो ऑप्शन नंबर सेकंड जो है ये क्या हो गया, गलत हो गया। एक ऋणात्मक पूर्णांक का एक अन्य ऋणात्मक पूर्णांक से गुणनफल एक ऐसा पूर्णांक प्रदान करेगा जो दोनों पूर्णांकों से छोटा हो। एक नेगेटिव इंटीजर, बेटा पूर्णांक का मतलब क्या होता है, इंटीजर, नेगेटिव इंटीजर, ठीक है। और इंटीजर तो आपको पता है प्लस माइनस सब हो सकते हैं, इंटीजर्स में माइनस से लेके प्लस से लेके सब कुछ शामिल होता है। तो एक नेगेटिव इंटीजर का एक अनदर नेगेटिव इंटीजर से गुणनफल किया जाए तो ऐसा रिजल्ट मिलेगा जो दोनों पूर्णांकों से छोटा हो। जैसे कि minus one multiply minus two करेंगे तो प्लस टू मिलेगा, तो प्लस टू माइनस वन और माइनस टू से छोटा है, गलत बात है भाई, ऐसा भी नहीं होता भाई, प्लस टू तो माइनस वन माइनस टू से बड़ा है। एक ऋणात्मक पूर्णांक, एक ऋणात्मक पूर्णांक माइनस वन, एक का मतलब है एक नहीं है, कोई भी संख्या है, पर मैंने एक ले लिया, और एक धनात्मक पूर्णांक का गुणनफल यानी कि प्लस टू, इनका मल्टीप्लाई क्या होगा बेटा, माइनस टू। तो पूछ रहा है कि इसका गुणनफल हमेशा जीरो से छोटा होगा, हाँ बिल्कुल जीरो से छोटा होगा। आपको ये बात पता होगी, नहीं पता होगी तो पता कर लो। अब देखो ये होता है जीरो, ये होता है प्लस वन, ये होता है प्लस टू, ये होता है प्लस थ्री, ऐसे बढ़ते जाते हैं इनफाइनाइट तक, ठीक है। अब आपसे अगर मैं ये पूछूं कि सबसे छोटा पॉजिटिव इंटीजर बताइए, बेटा सब पूछूं अगर मैं आपको सबसे छोटा स्मॉलेस्ट पॉजिटिव इंटीजर, ठीक है, तो तुम्हारा आंसर क्या होगा, प्लस वन। अगर मैं तुमसे पूछूं कि लार्जेस्ट नेगेटिव इंटीजर, तो तुम्हारा आंसर क्या होगा, माइनस वन। बेटा ये सबसे छोटा होता है, ये क्या होता है, स्मॉलेस्ट होता है पॉजिटिव में, और ये माइनस वन जो होता है ये लार्जेस्ट होता है किसमें, नेगेटिव में। ठीक है दोस्त, ये बात समझना दोस्त कि ये इनका अंतर समझ लेना। कई बार पेपर में सवाल आ जाता है कि पॉजिटिव इंटीजर और नेगेटिव इंटीजर के बीच का सबसे बड़े पॉजिटिव इंटीजर नहीं, सबसे छोटे पॉजिटिव इंटीजर और सबसे बड़े नेगेटिव इंटीजर के बीच में कितने का अंतर है, तो जवाब है दो का अंतर है। कैसे अंतर है, देखो एक ये अंतर है, एक ये अंतर है, तो कितने का अंतर है, दो का अंतर है। ये छोटे छोटे सवाल आ जाते हैं पेपर में, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो ऑप्शन नंबर फोर और फर्स्ट दोनों होना चाहिए। लेकिन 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 एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस का जो पेपर हुआ था, इसकी आंसर की जो सी बी एस ई ने आ, मतलब दी थी आंसर की, उस आंसर की में बेटा उसने ऑप्शन नंबर फोर को मार्क किया है आंसर के रूप में। उसने कहा है कि ऑप्शन नंबर फोर इस सवाल का उत्तर होगा। कुछ क्वेश्चन एग्जाम में जानबूझ के ऐसे डाले जाते हैं या पड़ जाते हैं, भगवान जाने क्या है एक लीला, कि उन पर विवाद हो जाता है। अब दो प्लस तीन पांच है, ठीक है, अब दो प्लस दो प्लस एक भी पांच है, अब वो दोनों ही ऑप्शन डाल देगा कि पांच के लिए कौन सा नीचे दिया गया इक्वेशन ठीक है, दो प्लस तीन या दो प्लस दो प्लस एक। अब बच्चा फंस गया कि किसे करें, हम तो दोनों ही सही हैं। तो ऐसे कई बार क्वेश्चन आ जाते हैं, ठीक है। तो मैंने इसका देखा था, जो आंसर की थी ऑफिशियली जो रजिस्टर्ड इसका सी बी एस ई का था, उसमें ऑप्शन फोर इसका दिखा रहा था। मैंने दो बार देखा, मैंने ऑप्शन फोर क्यों दिखा रहा है। चलो क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं बेटा। चलो जी, फिर आपका टाइम हो जाएगा, साइंस वाले सर आ जाएंगे आपके माननीय आदरणीय भवानी सर। ये मैथ और क्या है डियर, रेनू सिंह जी कह रही हैं भाई। शेख शाहिद शेख शाहिद जुड़ चुके हैं, सही है, झोंक दो चूल्हे में रेनू दी, आग के खराबी है। भाई क्या बातें कर रहे हो तुम, पढ़ क्यों नहीं रहे हो? पेपर आ गया बेटा, पेपर पेपर आ गया, अब तो पढ़ लो, जॉब लग जाएगी तो बढ़िया रहेगा। शेख लगता है सर की फेवरेट स्टूडेंट है आयुषी। नहीं बेटा, आयुषी फेवरेट स्टूडेंट नहीं है, मेरी बहन का नाम है। चलो बेटा ये क्वेश्चन देखते हैं। एक सम चतुर्भुजाकार खेत है, कैसा है? एक रोम्बस शेप्ड फील्ड है। रोम्बस कैसे बनता है? पहले तो रोम्बस बना लो, रोम्बस बनाओ, रोम्बस रोम्बस कैसे बनाएंगे हम? स्क्वायर बनाएंगे पहले तो। पहले क्या बनाएंगे हम? स्क्वायर बनाएंगे, फिर हम इस स्क्वायर को घुमा देंगे, ठीक है। और घुमाए क्या? लो जी, बन गया आपका रोम्बस, ठीक है। चलो रोम्बस बन गया आपका बढ़िया सा। इसमें सारी भुजाएं क्या होती है बेटा? रोम्बस में बराबर होती हैं, ठीक है। रोम्बस में जितनी भी साइड्स होती हैं वो बिल्कुल इक्वल होती है एक दूसरे के। अब आप समझना, ये डायगोनल हो गया, एक डायगोनल ये हो गया। ओ हो हो, कहां जा रहा है मेरे भाई, नाराज हो गए के? चलो जी, ठीक है, ये ए है, ये ए है, ये बी है, ये सी है, ये डी है, ऐसे है। रोम्बस बन गया। इस तरह का एक खेत है, एक फील्ड है जिसका एरिया है फाइव एट एट जीरो। बेटा जब तक तुम इस जब तक तुम्हें ये नहीं पता होगा कि एरिया ऑफ रोम्बस क्या होता है, तब तक क्वेश्चन नहीं कर पाओगे आप। एरिया ऑफ रोम्बस क्या होता है, यानी समचतुर्भुज का क्षेत्रफल होता है बेटा half D one multiply D two. ये है आपका डी वन, ये है बेटा डी टू, ठीक है। तो जल्दी से करो, मैं तुमसे क्वेश्चन करवा नहीं रहा हूं, कोशिश खुद ही कर रहा हूं ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन करने की, ताकि समय ना वेस्ट हो। Five eight eight zero one upon two. बेटा देखो, एक विकर्ण यानी एक डायगोनल दिया हुआ है सेवेंटी, दूसरा डायगोनल आपको निकालना है। सबसे पहले तो तुम्हें दूसरा डायगोनल निकालना पड़ेगा, ठीक है।
अब आप समझे, देखो टू का डिवाइड करें सेवेंटी को तो वो थर्टी फाइव टाइम्स जाता है, तो डी टू की वैल्यू कितनी मिल गई आपको, five eight eight zero divide by thirty five. तो काटो इसको, सात से कट जाएगा, सात सत्तर छप्पन तो कट जाएगा, सात से पैंतीस कटेगा पांच बार, और ये सात सत्ते सत्तर सात आठ छप्पन और सात चौक अट्ठाईस, आठ सौ चालीस। अब पांच का भाग लगाओ आठ से चालीस में, तो पांच एकम पांच, पांच छक्के तीस, लगाओ जी लगाओ, पांच का आठ में लगा एक बार जाएगा, तीन पांच के तीस और चार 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 चालीस, पांच छक्के चालीस। तो ये आ गया दो, दोस्त डी टू की वैल्यू वन सिक्सटी एट, ठीक है। यानी कि यहां से लेके यहां तक की कितनी लंबाई है डी टू, डी टू कितना है वन सिक्सटी एट, तो ओ सी कितना होगा चौरासी, मतलब वन सिक्सटी एट का आधा कितना होगा एट्टी फोर, और नीचे से ऊपर कितना होगा एट्टी फोर, यहां से यहां कितना होगा बेटा सत्तर है ना, तो ये होगा पैंतीस और ये भी पैंतीस होगा, तभी तो पैंतीस पैंतीस सत्तर और चौरासी चौरासी एक सौ अड़सठ होंगे। तो मेरे भाई ये क्या बन गया, देख ध्यान से, ये बन गया नब्बे डिग्री का एंगल और ये बन गया आपका समकोण त्रिभुज। ये है चौरासी है पैंतीस, कर्ण निकालना है, हाइपोटेनस निकालना है। तो हाइपोटेनस निकालने के लिए क्या करते हो, एच निकालने के लिए क्या करते हो, एच निकालने के लिए चौरासी का स्क्वायर करोगे प्लस पैंतीस का स्क्वायर करोगे, ठीक है, वही आपके क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। तो हो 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 तो चौरासी तो आंसर होगा नहीं, क्योंकि चौरासी का तो आपको स्क्वायर ही निकालना है। ऐसे क्वेश्चन तो ये तो बड़ा लंबा चौड़ा क्वेश्चन है यार, कोई शॉर्टकट बनानी पड़ेगी इसकी तो। सर जी मुझे मारा ये क्वेश्चन तुक्का इक्यानवे। अरे वाह चांदनी, तुमने तो बिल्कुल सही तुक्का मार दिया, इक्यानवे आंसर आ रहा है, पर देखते तो सही है कितना सही है ये, ठीक है। हम्म करो भाई इसको सॉल्व, चौरासी का स्क्वायर निकालो, फिर चौरासी का स्क्वायर कितना आएगा, इक्यानवे निकाल लिया लोगों ने, चलो कोई बात नहीं, इक्यानवे ही आएगा इसका आंसर। वैसे चौरासी का स्क्वायर निकाल दो, देखो चौरासी मल्टीप्लाई चौरासी, ठीक है, तो चौरासी का मल्टीप्लाई करो आठ आठ चार चार छह सौ चालीस और छह सौ चालीस और चार मल्टीप्लाई करो, इसकी एक ट्रिक होती है यार, वो ट्रिक कैलकुलेशन वाली मैं भूल रहा हूँ अभी, ठीक है। हम इसको फिर कैसे करें, फिर इसको दूसरे तरीके से करते हैं, फिर अपने तरीके से करते हैं। चौरासी का मल्टीप्लाई करना है एट में, तो आठ का हो जाएगा छह सौ चालीस, छह सौ बहत्तर, ये हो जाएगा बेटा छह सौ बहत्तर। और चौरासी चौके करो, चौरासी चौके होंगे तीन सौ अस्सी चौका तीन सौ बीस, तीन सौ बीस, तीन सौ छत्तीस, ठीक है। तो ये हो गया छह और छह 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 सौ पिचहत्तर, छह सौ पिचहत्तर, सात सौ पांच, सात हजार छप्पन आना चाहिए, ठीक है। तो ये तो हो जाएगा आपका सेवन जीरो फाइव सिक्स और ये हो जाएगा आपका बारह पच्चीस, और जब सॉल्व करेंगे तो under root ninety one finally आपको मिल जाएगा इसका ओवरऑल रिजल्ट, ठीक है। सही है भाई, सात हजार छप्पन प्लस बारह पच्चीस कर लो, एट टू एट वन आएगा। और एट टू एट वन का जो स्क्वायर रूट होगा वो कितना आएगा आपका, वो आपका नाइन्टी वन आएगा, ठीक है। थोड़ा सा बड़ा क्वेश्चन है ये, है क्वेश्चन में कुछ नहीं, लॉजिक के नाम पे कुछ भी नहीं है, लेकिन क्वेश्चन थोड़ा सा कैलकुलेशन पार्ट पे बड़ा है, ठीक है। तो भैया ये पेपर मैं मानूंगा कि मॉडरेट लेवल का पेपर है, क्योंकि इसमें हर क्वेश्चन जो है वो टाइम कंज्यूम कर रहा है, तो पेपर अच्छा बनाया गया है, ये समय ले रहा है पेपर। और अगर हम इसके शॉर्टकट निकालें तो निकाल सकते हैं क्या, थर्टी फाइव भाई एट्टी फोर तो निकालना पड़ेगा तुमको, एट्टी फोर कैसे निकलेगा विदाउट शॉर्टकट। और ये क्या है, वो भी नहीं है, पाइथागोरियन ट्रिपलेट भी नहीं है, ओ, है तो सही चौरासी, भाई इतना पाइथागोरियन ट्रिपलेट किसे याद रहेगा यार, चौरासी पैंतीस का नाइनटी वन होता है, करके देख लेना इसको सॉल्व, वही तरीका ठीक है, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। देखो ये आसान क्वेश्चन आ गया आपके सामने, ये वाला क्वेश्चन करके देखो। भुजा x इकाई वाले वर्ग का क्षेत्रफल आधार x इकाई वाले त्रिभुज के क्षेत्रफल का दोगुना है, तब त्रिभुज की ऊंचाई क्या है। ये इजी क्वेश्चन है बेटा आपके लिए। अंजलि यादव कह रही है हमारी तो जिंदगी में कोई तुक्का फिट नहीं होता। हाँ बिल्कुल सही कह रहे हैं इंजीनियर मोहम्मद अंजुम परवेज जी की कैलकुलेशन है सर बस। हाँ कैलकुलेशन है मेरे भाई, इसमें और तो कुछ क्वेश्चन में खास है नहीं। और प्रभा कह रही है यूनिट डिजिट से सॉल्व हो जाएगा। हम्म हाँ यूनिट डिजिट से हो जाएगा, लेकिन यूनिट डिजिट बेटा कब निकालोगे तुम? देखो टू एक्स बता रहे हैं सारे, सबका गलत है तुम्हारे, जितने भी टू एक्स वाले हैं सब गलत है। देखो यूनिट डिजिट कब निकालोगे, तो under root eight two eight one तो सॉल्व करना पड़ेगा ना तुमको, नहीं ये करना पड़ेगा बेटा क्वेश्चन सॉल्व। चलो इसे देखते हैं। The area of square, एक स्क्वायर है, एक स्क्वायर दिया हुआ है जिसका एरिया भाई एक्स एक्स साइड एक्स है, तो एरिया कितना होगा एक्स स्क्वायर। भाई किसी भी वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, अगर एक्स भुजा वाला स्क्वायर है तो उसका एरिया क्या होगा एक्स स्क्वायर। फिर कह रहा है कि एक ट्राइंगल है दोस्त, क्या है, एक ट्राइंगल है, आधार एक्स इकाई वाला त्रिभुज, इसका जो बेस है वो क्या है एक्स, ठीक है। और त्रिभुज का जो क्षेत्रफल होता है वो क्या होता है, आधार हाफ आधार एक्स गुणा ऊंचाई, ये होता है त्रिभुज का क्षेत्रफल, ये होता है वर्ग का क्षेत्रफल। तो वो कह रहा है कि वर्ग का क्षेत्रफल त्रिभुज के क्षेत्रफल का दुगना है। अब बच्चे पता है क्या गलती कर देते हैं यहाँ, यहाँ जो बच्चे हैं हमारे प्यारे से होनहार बालक, वो ये गलती कर देते हैं कि वो यहाँ स्क्वायर कर देते हैं, क्योंकि वो ये देख रहे हैं कि वर्ग का स्क्वायर त्रिभुज के क्षेत्रफल का दुगना है। अरे मेरे भाई, त्रिभुज का क्षेत्रफल का दुगना यानी त्रिभुज का क्षेत्रफल का का मतलब गुणा, दुगना मतलब दो, यानी कि त्रिभुज के क्षेत्रफल में तुम दो की गुणा कर दो तो उससे क्या होगा, वर्ग का क्षेत्रफल निकल आएगा। ठीक है, तो एक्स स्क्वायर, देखो दो से दो कट गया, एक्स से एक्स स्क्वायर कट गया, तो एच की वैल्यू कितनी मिल गई आपको। यहाँ पे कुछ बच्चे फंस गए होंगे, सर ऐसे कैसे काट देते हो आप, थोड़ा सा देख लो यार तुम। एक्स स्क्वायर बराबर क्या है, हाफ एक्स मल्टीप्लाई एच गुणा दो, तो दो से दो काट दो, अब एच बराबर क्या हो गया, एक्स स्क्वायर अपॉन एक्स, यानी कि x multiply x upon x, x से x cut गया, कितना बचा x। तो आपका आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर सेकंड x इकाई। बहुत बढ़िया, अभी सब बच्चों का बिल्कुल सही आंसर है मेरे भाई, एकदम एब्सोल्युटली राइट आंसर। ठीक है, चलो क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं दोस्त। करो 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 करो। देखो जी बेलन कैसा होता है भाई, ये मत सोचना मैं थोड़ा सा फास्ट पढ़ा रहा हूं, मेरे को फास्ट पढ़ाना पड़ेगा यार, पेपर नजदीक आ गया तुम्हारा। ये कितना बुरा बना है, अगर हम स्लो पढ़ेंगे तो फिर हम तीन दिन में एक पेपर कर पाएंगे, उससे क्या काम चलेगा
कहाँ से हो रही है?
बेटा, समझ में आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, परेशान ना हो। ठीक है, देखो बेलन को लेते हैं, बेलन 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 कहां से पकड़े, कोई बेलन तो हमको दिख नहीं रहा है यहाँ। एक तो स्टूडियो में कुछ रहता नहीं है सामान, पूरा खाली रहता है स्टूडियो, ताकि कुछ बिजली बिजली का भी कभी कुछ दिक्कत हो तो सब सेफ रहे। तो यहाँ कोई बेलन का एग्जाम्पल नहीं है, लेकिन आपने पानी की बोतल तो देखी होगी, पानी की बोतल देखी है? यह पानी की बोतल जो होती है, या फिर दीपावली पे जो बम वगैरह लाते हो तुम पटाखे, तो वो भी एक बेलन के रूप में ही होते हैं ना, वो आज जला देते हो आसमान में आके फटता है, बहुत सारी रोशनी करता है। अब ऐसे समझें कि एक इस तरह की शेप है, तो इस शेप में ऊपर एक आ, सर्किल बन रहा है और एक सर्किल क्या बन रहा है दोस्त, नीचे बन रहा है। दो जगह सर्किल यहाँ पर हमको नजर आते हैं। बेटा ये बेलन का मतलब वो वाला बेलन नहीं है, घर वाला किचन वाला।
देखो बेटा, ये एक ए फोर पेपर है आपके सामने, ये एक रेक्टेंगल का एग्जाम्पल है, ठीक है। अब मैं इस पेपर को अगर किसी एक एक्सिस से मोल्ड करूं, मोड़ूं, देखो ऐसे मोड़ूं इस तरीके से बेटा, अगर मैं मोड़ दूं तो ये जो आकृति अब बनेगी, ये आकृति बेलननुमा आकृति है, इसे परफेक्ट बेलन है, इसे कहते हैं सिलेंडर। अब आप देखिए यहाँ आपको एक सर्किल नजर आ रहा है दोस्त, यहाँ एक सर्किल नजर आ रहा है और एक सर्किल आपको यहाँ नजर आ रहा है, दो सर्किल आपको यहाँ नजर आ रहे हैं, ठीक है। तो अब ऐसे में अब आपकी बात कर रहा है कि टोटल सरफेस एरिया, तो बेलन का जो टी एस ए होता है, ठीक है, एक होता है सी एस ए, एक होता है टी एस ए। सी एस ए और टी एस ए में फर्क क्या होता है, पहले वो फर्क समझ लो। सी एस ए का मतलब होता है कर्व्ड सरफेस एरिया, ठीक है। जैसे कि ये एक सिलेंडर है, तो जब आप इस सिलेंडर के इस एरिया की बात करते हैं, ये जो आपको नजर आ रहा है ये वाला एरिया, ठीक है, जो कर्व्ड फॉर्म में है उसे हम कहते हैं कर्व्ड सरफेस एरिया, या उसको दूसरी भाषा में हम क्या कहते हैं, हम उसको क्या कहते हैं दोस्त, कर्व्ड सरफेस एरिया कहते हैं। क्या कहते हैं? Curved surface area. और इसका एक और नाम होता है वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल। ये क्या होता है? ये होता है बेटा टू पाई आर एच। क्या होता है ये? टू पाई आर एच होता है। अब आप कहोगे sir two pi r h कैसे होता है, हमें समझाएं आप। तो देखो ये बेलन बन गया। अब इसका ये आपको सामने जो नजर आ रहा है एक सर्किल नजर आ रहा है, ठीक है, इस सर्किल की पेरीमीटर क्या है, टू पाई are, और जब मैंने इसे खड़ा कर दिया तो हाइट कितनी है, एच, ठीक है। यानी कि अगर मैं इस बेलन को खोलूं तो ऐसे बन जाएगा। यह जो टू पाई are था वो ये है लंबाई और एच क्या है, चौड़ाई। एरिया कैसे निकलता है, लंबाई गुणा चौड़ाई, यानी two pi r multiply h, तो टू पाई आर एच बन गया। मेरा भाई बेलन कुछ भी नहीं है, ये ये रेक्टेंगल को ही घुमा के बेलन बना देते हैं, ठीक है। तो जब रेक्टेंगल को घुमा के बेलन बनाते हैं तो टू पाई आर एच बन जाता है। फिर एक होता है टोटल सरफेस एरिया। इसको मैं इसलिए थोड़ा सा डीप में बता रहा हूं कि बच्चे कई बार इसमें फंस जाते हैं कि सर ये सी एस ए और टी एस ए क्या होता है। अब ये क्या होता है, two pi r h plus pi r square h. मतलब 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 क्या कह रहे हो गुरुजी, समझ में नहीं आया, दोबारा बता दो। देखो ये हो गया टू पाई are, ये हो गई एच, मल्टीप्लाई कर दिया टू पाई आर एच बन गया, पर ये वाला खाली रह गया ना। अब इसका भी तो एरिया होगा पाई आर स्क्वायर, उसको जोड़ देते हैं तो पूरा कवर्ड हो जाता है, तो उसे कहते हैं बेटा टोटल सरफेस एरिया। तो अब इसमें से टू पाई are अगर कॉमन ले लोगे तो कितना हो गया एच प्लस are. ये होता है formula two pi r h plus r, रटना मत भूल जाओ तो सी एस ए के फॉर्मूला में पाई आर स्क्वायर जोड़ के निकाल लेना फॉर्मूला पेपर में बैठ के, ठीक है। Two pi r h plus r होता है, तो कितना होता है ये, कहां गया ये, तो टी एस ए होता है आपका two pi r h plus r. अब आपको क्या कह रहा है वो कि टोटल सरफेस एरिया ऑफ, ठीक है, यानी two pi r h plus r की वैल्यू कितनी दी है, थ्री पॉइंट फाइव टू दी है, रेडियस पॉइंट थ्री फाइव दी है रेडियस, तो आपसे हाइट पूछ रहा है, तो two multiply twenty two upon seven, r की वैल्यू कितनी दी है भाई। ये तो बड़ा अच्छा पेपर आया है, मजा आ जाएगा भाई। न्यू ईयर बढ़िया मनाई थी सी बी एस ई ने दो हज़ार इक्कीस की, देख लो, ठीक है। अब आप सिंपल सॉल्व करते चले जाएं, आप कुछ मत करो, पॉइंट से पॉइंट काट दो, कट जाते हैं ऐसे आमने सामने पॉइंट से पॉइंट कट जाते हैं। अब देखो सात से पैंतीस कटेगा पांच बार, और ये हो गया दो सौ बीस, एच प्लस are तीन सौ बावन, तो एच बराबर कितना हो गया तीन सौ बावन बट्टे दो सौ बीस माइनस पैंतीस बट्टे दस, दो सौ बीस ही कॉमन ले लो, एल सी एम ले लो, ये हो गया तीन सौ बीस और ये हो गया पैंतीस गुणा बाईस, तो पैंतीस गुणा बाईस कितना होता है जल्दी से बताओ भाई, पैंतीस गुणा बाईस, ठीक है, तो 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 सत्तर गुणा ग्यारह सात सौ सत्तर होता है भाई, ठीक है, कितना होता है सात सौ सत्तर। कुछ गड़बड़ कर दी क्या मैंने, करके देखना भाई कहाँ गड़बड़ कर दी। ओह सही तो कर रहे हैं यार, सात से पैंतीस पांच और पांच दूनी दस, दो सौ बीस एच प्लस are और h plus r three point five two, दो सौ बीस एच प्लस are तीन सौ बावन, एच बराबर क्या हो गया भाई दो सौ तीन सौ बावन बट्टे दो सौ बीस माइनस are की वैल्यू कितनी है पैंतीस। अच्छा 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 पॉइंट थ्री फाइव है मेरे भाई, हमने दस से भाग गलत लगा दिया, सौ से लगाना चाहिए था।
ठीक है, सौ से भाग लगाएंगे तब बात बनेगी, तो अभी मुश्किल ही आएगा। ठीक है, चलो आसान करते हैं पहले इसको। H plus are की वैल्यू कितनी हो गई आपकी, three fifty two upon two twenty. ठीक है, अब इसको सिंप्लीफाइड कर लेना, सिंपल जोड़ घटाव गुणा भाग करके इसको सॉल्व कर लेना, देखना क्या आंसर आएगा। ठीक है, इन्हीं में से एक आ जाएगा, अभी इस पे मैं फंस नहीं रहा, कैलकुलेशन पार्ट पे आगे बढ़ते हैं। ठीक है, क्वेश्चन कराते हैं और ज्यादा से ज्यादा। ठीक है, ये वाला क्वेश्चन देखो बेटा, टाइम होने वाला है और मैं सोच रहा हूँ कम से कम बारह चौदह पंद्रह क्वेश्चन हो जाते, दस मिनट का समय बचा है। तो इसकी कैलकुलेशन है, कैलकुलेशन कर लेना, कुछ नहीं है, थोड़ी सी कैलकुलेशन करनी पड़ेगी। पांच से काटना तीन सौ, ये तो पहले दो दो से काट लेना, ये एक सौ दस बार हो जाएगा। ठीक है, और ये अगर काटेंगे आप तो डेढ़ सौ और डेढ़ सौ कितना होता है, तीन सौ, एक सौ छिहत्तर बार कट जाएगा ये। तो ये हो जाएगा आपका one seventy six multiply one hundred ten. फिर आप ना काट लेना दो से, तो दो से कट जाएगा ये आठ बार अट्ठासी, और ये हो जाएगा पचपन, अट्ठासी बट्टा पचपन हो जाएगा। और इधर से आ जाएगा आपका पैंतीस बट्टे सौ। तो अट्ठासी बट्टे पचपन में से आपको क्या घटाना है, पैंतीस बट्टे सौ को घटाना है, यानी कि सात बट्टे बीस को घटाना है। ठीक है, तो करके आप कर लेना सोल्व, कुछ नहीं, कैलकुलेशन पार्ट है। इसको देखें आप, ये क्वेश्चन हिंदी में ले लेते हैं, इंग्लिश वाले एक बार फोटो भी ले सकते हैं, इसका फोटो क्लिक कर लें आप। ठीक है, हिंदी में बताए तो एक बार। विभिन्न पर्चियों पर संख्याएं बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह ऐसे लिखी हुई हैं, चालीस तक, इकतालीस तक नंबर्स लिखे हुए हैं। कोई पर्ची है बेटा उस पर नंबर लिखे हुए हैं, जैसे बारह तेरह चौदह पंद्रह और ऐसे कितने लिखे हुए हैं, इकतालीस तक लिखे हुए हैं। तो total number of total numbers कितने हैं, तो आप देखेंगे कि ग्यारह नहीं है, ग्यारह तीस है, यानी बारह से इकतालीस तक कितनी संख्याएं होती हैं, तीस संख्याएं होती हैं। गिन के देख लेना, बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह से इकतालीस तक कितने नंबर्स होते हैं, तीस होते हैं। फिर कह रहा है एक पर्ची पर एक ही संख्या लिखी जाती है। ठीक है, एक पर्ची पर एक नंबर लिखते हैं। इन पर्चियों को एक थैले में रख दिया जाता है और इस थैले में से राधा बिना देखे एक पर्ची निकालती है। इसकी क्या प्रायिकता है कि उसके द्वारा निकाली गई पर्ची पर एक अभाज्य संख्या नहीं हो। तो सबसे पहले आप ये देखो बारह से इकतालीस तक कितनी आपके प्राइम नंबर्स होते हैं, प्राइम नंबर्स नहीं होते हैं। ठीक है, तो बारह से इकतालीस तक कितने आपके कंपोजिट नंबर्स होते हैं। प्राइम नंबर का अपोजिट क्या होता है, कंपोजिट नंबर्स। इसे हम क्या कहते हैं हिंदी में, यौगिक संख्याएं कहते हैं। तो कितनी यौगिक संख्याएं होती हैं, सबसे पहले दोस्त ये देखो, तो देखो बारह तो आपकी यौगिक संख्या होती है, तेरह नहीं होती, चौदह होती है, पंद्रह नहीं, सोलह, सत्रह, सत्रह, पंद्रह होती, वैसे ये देख लिया जाए कितनी प्राइम होती है, यौगिक तो बहुत होती हैं, प्राइम निकालो फिर प्राइम को घटा दो टोटल में से, तो वो इजी रहेगा क्वेश्चन को करना है ना। देखो बारह आपका कंपोजिट नंबर है, तेरह जो है वो प्राइम नंबर है, तेरह के बाद चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, सत्रह के बाद उन्नीस, फिर बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, तेईस के बाद चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, उनतीस के बाद तीस, इकतीस, बत्तीस, तैतीस, चौंतीस, पैंतीस, छत्तीस, सैंतीस, सैंतीस के बाद इकतालीस भी है, अड़तीस, उनतालीस, चालीस, इकतालीस। तो कितने हैं? एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, यानी आठ आपके क्या है दोस्त? प्राइम नंबर्स हैं। तीस में से आठ क्या है आपके प्राइम नंबर्स। तो प्रोबेबिलिटी निकालनी है आपने, क्या निकालनी है? प्रोबेबिलिटी। प्रोबेबिलिटी का मतलब क्या होता है? Total number of terms denominator में और ऊपर आते हैं टोटल नंबर ऑफ फेवरेबल्स, ठीक है। तो total number of favourables upon total number of terms. तो आप देखिए टोटल नंबर ऑफ फेवरेबल कितने हैं, मतलब कि बारह से लेकर इकतीस इकतालीस तक कितनी संख्याएं हैं, तो आपका आंसर होगा कि सर बारह से इकतालीस तक टोटल तीस संख्याएं हैं। तो प्रोबेबिलिटी में नीचे तो टोटल नंबर ऑफ टर्म्स आ जाते हैं, तो टोटल नंबर ऑफ टर्म्स कितने हैं? तीस। कितने हैं? तीस। तो तीस तो आपके बेटा टोटल नंबर ऑफ टर्म्स हो गए, ठीक है। अब आप देखिए कि कितने नंबर्स हैं जो प्राइम नंबर्स नहीं है, तो आठ प्राइम नंबर है तीस में से, तो तीस में से आठ घटा दो तो बाईस क्या हो गया आपका कंपोजिट नंबर। सॉल्व कर लीजिए आप, इलेवन अपॉन फिफ्टीन, यानी ऑप्शन नंबर थर्ड क्या हो गया आपके क्वेश्चन का आंसर हो गया, ठीक है। मुकेश कुमार जी कह रहे हैं पेपर एक है या दो, बेटा ये पेपर सेकंड है, देखो ऊपर लिख रहा है CTET paper second first जनवरी दो हजार इक्कीस, फर्स्ट जनवरी दो हजार इक्कीस पेपर वन में शाम को सात बजे कराऊंगा, ठीक है। हालांकि उसके पंद्रह क्वेश्चन सुबह करा चुका हूं, बाकी के पंद्रह क्वेश्चन आज शाम को कराऊंगा उसमें सात बजे, ठीक है। तो ये आंसर हो गया आपका ग्यारह बट्टे पंद्रह। चलो इसके बाद क्वेश्चन नंबर टेन देखना आप, ये भी अच्छा क्वेश्चन है, थोड़ा सा लॉजिकल, बहुत थोड़ा सा लॉजिकल है, ज्यादा लॉजिकल तो है भी नहीं। कुछ ऑब्जर्वेशन का समांतर माध्य चौवन है। बेटा माध्य का पहला फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए। माध्य इसे हम क्या कहते हैं? औसत कहते हैं। माध्य को क्या कहते हैं दोस्त? औसत कहते हैं, और इंग्लिश में इसको एवरेज कहते हैं। तो एवरेज का फॉर्मूला क्या होता है? Sum upon number of terms, ठीक है, यानी एस अपॉन एन फॉर्मूला होता है। आगे क्या कह रहा है? कुछ प्रेक्षणों का, कुछ ऑब्जर्वेशन का माध्य चौवन है, यानी माध्य कितना है? Fifty four. S upon N, N मतलब जितने भी टर्म्स हैं उनका, जितने भी टर्म्स हैं उन सारे टर्म्स से जो सम है उनका डिवाइड करें तो चौवन मिलता है। यदि प्रत्येक प्रेक्षण में आठ की वृद्धि की जाए, बेटा सुनो, टोटल सम कितना है? एस, टोटल सम कितना आ रहा है एस, और टोटल नंबर ऑफ टर्म्स कितने हैं एन, ठीक है। हर ऑब्जर्वेशन में आठ की वृद्धि हो तो ऑब्जर्वेशन कितने एन, अगर एक में आठ की वृद्धि होगी तो एन में कितनी वृद्धि होगी आठ एन, कितनी वृद्धि होगी आठ एन, एट एन वृद्धि होगी। तो वो एट एन की वृद्धि किसमें जाएगी, सम में ही तो जाएगी, लेकिन एन एन ही रहेगा क्योंकि एन में तो कोई चेंज हुआ ही नहीं, ठीक है। अच्छा ठीक है, तो वो वो भी कलाकार है भाई, वो ये कह रहा है कि जितने भी ऑब्जर्वेशंस है ना उसका जो भी सम आ रहा है उसमें एट एन की वृद्धि करके दो से भाग लगा दो। फिर पूछ रहा है बताओ एवरेज क्या होगा, तो S plus eight N divide by two N, ठीक है। बस इसकी वैल्यू पूछ रहा है आपसे, S plus eight N divide by two N. यहां से एस की वैल्यू क्या मिल गई फिफ्टी फोर एन, बेटा ये हो गया sixty two N upon two N, N से एन कट गया, दो से बासठ कट गया इकतीस बार, तो option number second thirty first इसका आंसर हो गया। हाँ जी बहुत बढ़िया जी sir, okay thank you sir, side दे दीजिए बेटा। थोड़ा सा पेपर का लेवल ही अच्छा है <laughs> तो आ, हो सकता है आपको पसीने आ रहे हो कि गुरुजी दिमाग घूम रहा है, तो क्वेश्चन में दिमाग घूमेगा इनमें, ठीक है। ये थोड़े से दिमाग को घुमाने वाले सवाल हैं, ठीक है दोस्त। चलिए दोबारा बता दूं, एवरेज क्या होता है, सम अपॉन टर्म्स होता है, एस अपॉन एन होता है। इसने एवरेज दिया हुआ है फिफ्टी फोर, एस की वैल्यू आपको निकालनी है और एन उसने दिया हुआ है, ठीक है। एस और एन दोनों का उसने कुछ नहीं दिया हुआ था पता, बस इतना पता है कि जो माध्य है वो फिफ्टी फोर है। तो फिर वो कह रहा है कि हर टर्म्स में आठ की वृद्धि हो जाए, मतलब हर ऑब्जर्वेशन में आठ की वृद्धि हो जाए, तो एन ऑब्जर्वेशन है तो कितनी वृद्धि हो जाएगी, S plus eight N divide by two, क्योंकि वो कह रहा है कि दो से फिर भाग भी लगाओ, तो दो से भाग लगा दो, एन एन रहेगा, S plus eight N upon two N, S plus eight N upon two N की वैल्यू निकाल दी, sixty two N upon two N, thirty first आपका क्या हो गया दोस्त, आंसर हो गया। लालिता प्रजापति कह रहे हैं बेहोशी आ रही है। <laughs> बेटा देखो पेपर वन एक हजार रुपए का है, पेपर टू बारह सौ रुपए का है, दो सौ रुपए का अंतर है, चलो पेपर टू भी भर देते हैं। तो ऐसे जितने भी बच्चे हैं ना उनको आएगा दिक्कत, ठीक है। चलिए आपके चहेते हम सबके प्रिय आदरणीय श्री भवानी सर हमारे बीच में आ चुके हैं और सर की अब क्लास होगी, उसके लिए मैं अपने बोरिया बिस्तर को समेट कर चला जाता हूं चुपचाप। <laughs> आइए सर, स्वागत है आपका।
चलिए दोस्त, सर की क्लास अब स्टार्ट हो जाती है।
करो करो, कोई दिक्कत नहीं।
चलिए बेटा, कल इसके आगे का पार्ट करा दूंगा, कल पेडागॉजी का पोर्शन होगा तो कोशिश करेगा थोड़ा सा तेज पार्ट होगा, ठीक है। चलिए डन।
हाँ भाई, कैसे हो सब लोग? तो एक बार जरा सारे लोग क्लास को शेयर कर दो, है ना। Welcome to you, welcome to me. आजा एक बार, आजा आजा। हाँ तो बताना एक बार, आवाज वगैरह आ रही है कि नहीं? एग्जाम आ गया है सर, और क्या, एग्जाम तो आ गया है, मजा आ रहा है मेरे को तो, इतनी खुशी इतनी खुशी। चलो तो भाई आपका K V S Sanjeevani batch is already running over the app with a discount of, ठीक है, फिफ्टी परसेंट, जिसमें आपको टीजीटीज जो है वो टू फोर डबल नाइन में मिल रहा है, ठीक है, और आपका पीआरटी जो है सब्जेक्ट के साथ वो आपका वन एट सेवन फाइव में मिल रहा है, और केवल जनरल पेपर आपको वन टू फोर नाइन में मिल रहा है। अगर आपको जुड़ना है तो स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे कॉल कर सकते हैं। तो आज की क्लास का आपका क्वेश्चन नंबर फर्स्ट ये बोल रहा है, the phases of moon as we see from the earth are due to change relative position of the sun, the earth and the moon. Which of the following statement is true? ठीक है कि भाई आपका पूर्ण चंद्रमा के दिन पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के बीच में आ जाती है, अमावस्या के दिन चंद्रमा पृथ्वी एवं सूर्य के बीच में होता है, ठीक है। On a full moon day the moon is in between the earth and the sun. पूर्ण चंद्रमा के दिन पे चंद्रमा पृथ्वी एवं सूर्य के बीच में होता है, ठीक है, और आपका अमावस्या के दिन पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के बीच में होता है, ठीक है। तो क्या होगा आंसर? सर आपकी वजह से बहुत डांट मिली, क्यों, मैंने क्या कर दिया?
एग्जाम आ गया सर जी? हाँ, हैशटैग एग्जाम आ चुका है। तो बताओ क्या होना चाहिए सही? D, on a new moon day, अमावस्या के दिन पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के बीच में होती है। अच्छा, और सोच लो। चलो, तो answer to this question will be, अरे वो नालायक हो, A. On a full moon day the earth comes between the sun and the moon. पूर्ण चंद्रमा के दिन पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के बीच में आ जाती है, ठीक है। तो जब आपका बेसिकली क्या होता है, ठीक है, पूर्ण चंद्रमा या पूर्णिमा जब पड़ती है, ठीक है, तो पृथ्वी जो होती है, ठीक है, आपकी जो पृथ्वी होती है, ठीक है, ये सन और मून के बीच में होती है, ठीक है, तब आपको होता है क्या, पूर्णिमा। तो A will be the right answer. Bharat माता की जय, ठीक है। चलिए, ठीक है, on a new moon day, ठीक है, the moon is in between, नहीं, अमावस्या के दिन ऐसा नहीं होता, ठीक है। On a full moon day the moon is in between the earth and the sun, ठीक है, नहीं, ये भी नहीं होता। On a new moon day the earth is in between the sun and the moon. तो rest all three correct, incorrect. हाँ तो सही तो है, फुल मून डे, पूर्णिमा। चलो, तो answer to this question will be, इस प्रश्न का उत्तर है आपका A. Next thing is, which of the following represent correct match, ठीक है, set of part human eye and its function, ठीक है। तो इनमें से आपको, ठीक है, मैच करना है ह्यूमन आई का कौन सा पार्ट क्या काम कर रहा है, ठीक है। कॉर्निया, ठीक है, controls the amount of light entering eye, ठीक है। आइरिस, ठीक है, acts as a screen for the image, ठीक है। Pupil holds the lens in position, ठीक है। Retina helps in focusing light and protect eye. तो मैच करो, यहां से मैच करो। आज अमावस्या है, कल पूर्णिमा थी, ऐसे कैसे हो सकता है?
बेटा पंद्रह दिन का टाइम पीरियड आता है। कल CTET के फर्स्ट पेपर के लिए है ये क्लास बेटा, CTET के फर्स्ट पेपर के लिए रात में चलती है नौ बजे, ये सेकंड पेपर की है। अरे सेकंड पेपर बेटा, फर्स्ट पेपर रात में नौ बजे। तो इसको मैच करो, ठीक है, मैच करो, फिर अपन दूसरी स्लाइड पे इसका करेक्ट ऑप्शन देखेंगे। आज पूर्णिमा है, कल था अमावस्या। चलो तो इसको आपको मैच करना है, ठीक है। बेसिकली मैच the following है, ठीक है। आपकी बेसिकली पांच अलग अलग चीज दी गई है, ठीक है। जैसे cornea control the amount of eye entering eye, iris act as a screen for the image, pupil holds the lens in position, lens को सही स्थिति में रखती है, retina helps in focusing and protecting the eye, पांचवी है ciliary muscle, light enter eye through it, ठीक है। तो आपका इनमें से कौन सा ऑप्शन सही होना चाहिए? सी डी पी की क्लास नहीं हुई थी आंचल मैम की, नहीं ऐसा तो नहीं है, तो बताओ। बी ए, चलिए very good, answer to this question will be, देखो जो कॉर्निया है, ठीक है, कॉर्निया आपका क्या करता है, ठीक है, helps in focusing light and protect eye, ठीक है। तो ये आपकी बेसिकली हेल्प करता है किसमें, ठीक है, प्रकाश को केंद्रित करने में और मदद करता है आंखों की रक्षा करने में। इसके बाद आपका दूसरा कौन सा बोला गया, आइरिस, ठीक है, that is परितारिका, ठीक है। तो परितारिका आपकी क्या करती है बेसिकली, ठीक है, ये आपका अमाउंट ऑफ लाइट को कंट्रोल करती है, ठीक है, एंटरिंग में, ठीक है। नेक्स्ट थिंग is pupil, हालांकि अमाउंट ऑफ लाइट को बेसिकली आपका शटर काम करता है, ठीक है, और आइरिस का मेन फंक्शन होता है आपकी आंखों के कलर को मेंटेन करना, आपकी आंखों का कलर जो है वो आइरिस की वजह से, ठीक है, बट थोड़ा बहुत इसमें भी ये पार्टिसिपेट करता है, ठीक है। प्यूपल जो है, ठीक है, प्यूपल आपका प्यूपल Pupil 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 वाला आपका light enter eye through it, यहां से, ठीक है। तो ये आपका कैमरे की शटर की तरह काम करता है, कितना अमाउंट ऑफ लाइट में अंदर आएगी, कितना आपका एक्सपोजर जाना चाहिए लाइट में, ये सारा प्यूपिल कंट्रोल करता है। आयरिस का मेन फंक्शन आपकी आंखों के कलर के लिए होता है, बट वो दिया नहीं है इसलिए हमने उसको वो किया, ठीक है। नेक्स्ट थिंग is, ठीक है, आपका रेटिना जो है ये स्क्रीन की तरह एक्ट करेगा और सीलियरी मसल आपकी होल्ड करेगी इमेज को, ठीक है। तो सही आपका क्या बन रहा है, ठीक है, that is fourth first, pupil का फिफ्थ से मैच होगा, रेटिना का सेकंड से मैच होगा और थर्ड। तो first fourth first fifth second third, fourth केवल एक ही ऑप्शन में, B B will be the right answer, ठीक है। नेक्स्ट थिंग is अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपसे बोल रहा है, ठीक है, read the following statement and choose the correct option. The leaves of carrot plant has reticulate venation, ठीक है, plant having tap root have leaf with reticulate venation, ठीक है। तो आपको असर्शन दिया, अभिकथन दिया गया है कि जो गाजर का, का पौधा होता है उसकी पत्तियों में आपका जालीदार वेनेशन मिलेगा और जिनमें आपका टैप रूट होती है, मूसला जड़े होते हैं, उनमें आपका जालीदार शिराविन्यास दिया रह शिराविन्यास होता है। ये आपका स्टेटमेंट दिया गया, ठीक है। तो answer to this question will be iris black ही क्यों डोमिनेंट है, क्योंकि जो आपका बेसिकली जब हार्डी विनबर्ग लॉ से देखते हैं पॉपुलेशन जेनेटिक्स में, तो जो हेटेरोजाइगस है और जो आपका होमोजाइगस है उसका ट्रेट आपका ब्लैक का ज्यादा होता है, इसलिए ब्लैक कलर डोमिनेंट आता है। बहुत ही कम आपका ब्राउन और ये आपका नीला पीला ये सब कलर देखने को मिलेंगे। तो आंसर क्या होगा? Very good, answer to this question will be, अच्छा एक स्टेटमेंट और है, स्टेटमेंट थ्री भी है, सॉरी, ठीक है। तो स्टेटमेंट थ्री बोल रहा है आपसे कि जड़ों के प्रकार एवं पत्तियों की शिराविन्यास से कोई संबंध नहीं है। देखो इसमें आपका ऑप्शन है असर्शन और स्टेटमेंट फर्स्ट are true और स्टेटमेंट वन सपोर्ट कर रहा है किसे, ठीक है, आपका असर्शन को, ठीक है। असर्शन और स्टेटमेंट टू सही है और स्टेटमेंट टू सपोर्ट कर रहा है ए को, असर्शन और स्टेटमेंट थ्री सही है, ठीक है। ए is not true जबकि स्टेटमेंट थर्ड is true, तो बताओ क्या होगा?
अभी विवेक सिंह सर नहीं आए ना?
तो वेरी गुड, तो असर्शन और स्टेटमेंट फर्स्ट आपका सही है, तो A will be the right answer. Next thing is, ठीक है, इनमें से कौन सा कथन, ठीक है, आपका सही है निषेचन और परागण के संदर्भ में, ठीक है। Ovary of the flower matures into fruit, फूल का अंडाशय परिपक्व होकर फल बनाता है। Seeds of the plant form ovule for fertilization, ठीक है, पौधे के बीज निषेचन के लिए बीजाणु बनाते हैं। Pollination takes place after fertilization, निषेचन के उपरांत परागण होता है। In pollination seeds are dispersed by wind, water and insect, ठीक है, परागण में बीज वायु, जल, पक्षी, कीटों द्वारा विसरित होते हैं। Fertilization takes place in the ovule, बीजांड में निषेचन संपन्न होता है। तो कौन से कथन आपके सही है बताए भाई, कौन से कथन सही है? First and fourth, first and fourth तो ऑप्शन में ही नहीं है, कहां से तुम फर्स्ट एंड फोर्थ बता रहे? तो very good, answer to this question will be, देखो ये सही है, ओवरी आपकी क्या हो जाएगी, पक्के आपका फ्रूट बन जाएगा, ठीक है। ये बोल रहा है सीड्स आपके ओव्यूल्स बनेंगे फर्टिलाइजेशन के लिए, तो ये तो गलत है, पहले फर्टिलाइजेशन होता है उसके बाद इनका पकना चालू होता है। Pollination takes place after fertilization, ये भी गलत है। Pollination seeds are disperse, seeds नहीं पॉलन ग्रेन डिस्पर्स होते हैं, ठीक है। Fertilization takes place in the ovule, ठीक है, ये बिल्कुल सही है, ठीक है। तो फर्स्ट और फिफ्थ आपका A will be the right answer, ठीक है, A will be the right answer, ठीक है। नेक्स्ट थिंग is, ठीक है, read the following statement and choose the correct option. निम्न कथन को पढ़िए और सही विकल्प चुनिए। White blood cells W B C आपकी, ठीक है, कोशिकाएं जो होती है रोग उत्पादक जीवों से लड़ने में सहायता करती है, ठीक है। रीजन फर्स्ट रीजन दिया गया है कि white blood cell can change shape, कि आपकी जो व्हाइट ब्लड सेल्स है वो अपने आ, क्या करती है, आ, आकार बदल सकती है, ठीक है। तो both A and R are correct, और आर करेक्ट करेक्ट एक्सप्लेनेशन है किसका, ए का। ए और आर सही है बट are कोई करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है ए का। ए करेक्ट है, आर गलत है, ए इनकरेक्ट है, आर सही है। बताइए चलिए वेरी गुड वेरी गुड, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। देखिए कायदे से कायदे से इसका आंसर होना चाहिए बी, कायदे से इसका आंसर होना चाहिए बी कि भाई white blood cells help in fighting with disease causing organism, सही बात है। White blood cell can change shape, ये भी सही बात है, बट शेप चेंज करने में डिजीज फाइटिंग एबिलिटी से कोई मतलब नहीं होना चाहिए, ठीक है। बट आपका CTET ने इसका आंसर ए माना था, तो आप लोग भी ए मान लीजिए, मेरे हिसाब से तो ए बिल्कुल गलत है, ठीक है। ये रीजन, ये क्या रीजन हुआ कि शेप चेंज कर रही है तो डिजीज से लड़ने में फायदा होगा उसे, है? ऐसा तो बहुत सारी आपकी शेप चेंज नहीं करती है। पॉलीमॉर्फिज्म, अरे वो न्यूक्लियस है, पॉलीमॉर्फिक न्यूक्लियस, चाची उमा शुक्ला शेप थोड़ी चेंज कर रही है, मोनोसाइट शेप चेंज करती है, ठीक है। तो कायदे से आंसर इसका मेरे हिसाब से तो बी होना चाहिए, ठीक है, बट आपका CTET ने आंसर दिया ए, तो CTET वाले ज्यादा नशा करके बैठे हुए, शेप चेंज होने से डिजीज फाइटिंग एबिलिटी पे कोई रोल नहीं होता। चलो, एक मेटल एक्स है और एक मेटल वाई है और एक मेटल जेड है, ठीक है, from their respective solution salt solution. Metal Y displace कर रहा है किसको, मेटल डब्ल्यू को from its salt solution, but Z does not displace W from its salt है। अच्छा, वाई डब्ल्यू को कर रहा है बट जेड डब्ल्यू को नहीं कर रहा है, ठीक है। The most and least reactive metal are, क्यों शेप चेंज होगा तभी एंगल्फ कर पाएंगी, कोई जरूरी नहीं है, it is not compulsory, ठीक है। न्यूट्रोफिल भी फैगोसाइटिक नेचर की होती है बट उनका शेप नहीं चेंज होता, ठीक है। मैक्रोफेज ही शेप चेंज करती है, जब मोनोसाइट आपका पहुंच के टिश्यू में आती है तो मैक्रोफेज आपकी डायपेडेसिस करती है, बाकी किसी का शेप चेंज नहीं होता। टी सेल जो है वैसी ही है, बी सेल जो है वैसी ही है, न्यूट्रोफिल जो है वैसी ही है, और क्या बोलते हैं एन के सेल्स जो है वैसी ही है, डेंड्राइटिक सेल्स जो है वैसी ही है। तो बताओ, ठीक है, कि एक मेटल है एक्स जो कि डिस्प्लेस कर रहा है वाई को, ठीक है, एक मेटल है, ठीक है, एक्स, एक्स ने किसको डिस्प्लेस किया, वाई को, ठीक है, और जो मेटल और X displace कर रहा है Z को भी, ठीक है, from their respective salt solution, ठीक है। मेटल Y displace W, जो ये Y है ये आपका W को डिस्प्लेस कर रहा है, ठीक है, बट जो Z है वो आपका W को डिस्प्लेस नहीं कर रहा, ठीक है। तो इसमें बताओ मोस्ट और लीस्ट रिएक्टिव मेटल्स कौन कौन से, बताओ। Very good, answer to this question will be A, X और Z। देखो X ने Y को भी डिस्प्लेस किया, X ने Z को भी डिस्प्लेस किया, ठीक है। Y जो है वो आपका W को डिस्प्लेस कर पा रहा है, ठीक है। जब X ने Y को डिस्प्लेस कर दिया और Y W को कर रहा है तो X W को भी डिस्प्लेस कर देगा। Z आपका W को डिस्प्लेस नहीं कर पा रहा बट Y कर रहा है। तो that means अगर मैं रिएक्टिविटी की सीरीज बनाऊं तो X सबसे पहला होगा, ठीक है, उसके बाद Y होगा, फिर W होगा, फिर Z होगा। तो X सबसे ज्यादा क्या है, ठीक है, रिएक्टिव है, Z सबसे कम रिएक्टिव है। तो answer to this question will be X और Z, ठीक है, X और Z। Clear है? क्लियर है? चलो नेक्स्ट थिंग is, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि आइडेंटिफाई the following, ठीक है, अ नॉन मेटेलिक लुब्रिकेंट, एक अधा अधात्विक स्नेहक, ठीक है, a metal which does not react with water but react with steam, एक धातु जो जल से अभिक्रिया नहीं करती किंतु भाप से अभिक्रिया करती है। A metal is which is constituent of baking powder, एक धातु जो कि बेकिंग पाउडर की संगठक है। A non metal used in fire cracker, ठीक है, एक अधातु जो पटाखों में प्रयुक्त है। फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, ये फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ कौन कौन सी चीज है? फॉस्फोरस, जिंक, सोडियम, सल्फर, ठीक है, carbon copper, sodium, phosphorus, carbon copper calcium sulphur, phosphorus copper calcium sulphur, बताओ कौन सी होगी? सेवंथ का क्या हो जाएगा? सेवंथ का B, carbon copper sodium. Copper कब से स्टीम से रिएक्ट करने लगी भैया?
चलो, तो answer to this question will be A, A will be the right answer. Non metal lubricant कौन होते हैं? फॉस्फोरस होते हैं, ठीक है। A metal which does not react with water but react with steam, ठीक है, ये बेसिकली टेम्परेचर पर डिपेंड करता है, ये जिंक होता है, ठीक है। कॉपर जो है आपका पानी से रिएक्ट नहीं करता, आप कॉपर के बर्तनों में पानी पीते हो, ठीक है, पीते होगे ना, कॉपर के बर्तनों में गर्म भी करते होगे बहुत सारे पानी को, ठीक है, तो ये रिएक्ट नहीं करता, ठीक है। A metal which is constituent of baking powder, ठीक है, बेकिंग पाउडर क्या होता है? That is sodium bicarbonate, ठीक है, that is sodium. और फॉस्फ आपका सल्फर जो है ये आपका फायर क्रैकर्स में यूज होता है। Fourth will be the right answer. Sulphur पटाखों में पड़ता है, यही नहीं पता तुम लोगों को। A will be the right answer. चलो नेक्स्ट थिंग is अगला क्वेश्चन, ठीक है, which of the following statement is true regarding fungi? They are plants, ये आपके पौधे होते हैं, प्रकाश संश्लेषण कर सकते हैं, सारे फंगस यूनिसेलुलर होते हैं, some fungi helps in producing antibiotic, ठीक है, आपको ट्रू बताना है, ठीक है। First second third, first second fourth, ठीक है, सेकंड थर्ड फोर्थ और फर्स्ट थर्ड फोर्थ, बताओ जल्दी बताओ। चलो, तो answer to this question will be, ठीक है, इस प्रश्न का उत्तर है, अरे मेरी लाली कॉपर नहीं करता ऐसे, विल्सन होता है, विल्सन डिजीज कहाँ की है, तुम कहाँ रिलेट कर रही हो उसे। चलो answer to this question will be B, first second fourth, ठीक है। अगर हम बेसिक छोटी क्लासों के लिए बड़ा है तो फंगस आपकी क्या मानते हैं, हम प्लांट्स में मानते हैं। They can not perform photosynthesis, ये सही है। ऑल फंगस are unicellular, ये गलत है क्योंकि आपकी ईस्ट आ, को छोड़ के सारी की सारी कैसी है, multi cellular. Some fungi helps in producing antibiotic, ये सही है। तो first second fourth will be the right answer, otherwise तो ये भी गलत है, they are plants, fungus plant नहीं होती, ठीक है। चलिए next thing is Reena is suffering from vomiting and lack of appetite. Doctor diagnosed it as a viral disease, contamination of water. Reena is suffering from hepatitis, cholera, dysentery, typhoid. तो रीना किससे सफर कर रही है? चलिए, तो answer to this question will be, ठीक है भाई, सीधी सी बात, ठीक है, वॉमिटिंग हो रही है, पेट भूख नहीं लग रही उसे, ठीक है, कंटामिनेशन है वाटर का और एक वायरल डिजीज है, तो वायरल डिजीज जो आपकी वाटर से आएगी वो कौन सी होगी, हेपेटाइटिस। तो A will be the right answer, ठीक है, तो हेपेटाइटिस हो जाएगी उसे, ठीक है, फिर हेपेटाइटिस के बाद जॉन्डिस के चांसेस भी बन जाएंगे, ठीक है। Next thing is soil A has low water holding capacity and high percolation rate, ठीक है, एक सॉइल है जिसमें वाटर होल्डिंग कैपेसिटी कम है, ठीक है, और परकोलेशन रेट ज्यादा है, that means ये सॉइल के अंदर पार्टिकल्स दूर दूर होंगे और पार्टिकल का साइज बड़ा होगा। Organic matter level in the soil is low, ठीक है, soil B has high water holding capacity, ये ए सॉइल है और ये बी सॉइल है। बी सॉइल आपके छोटे छोटे पार्टिकल्स होंगे और आसपास में होंगे, इसलिए इसके पास क्या होगी, high water holding capacity, high water holding capacity है, जबकि इसका परकोलेशन रेट कम है। सही बात है भाई, सॉइल में पार्टिकल पास में है तो परकोलेशन रेट इसका क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, ठीक है, और इसके अंदर ऑर्गेनिक कंटेंट ज्यादा है। Soil C has medium water holding capacity, medium percolation rate और मीडियम ऑर्गेनिक कंटेंट मैटर। तो ये ए बी सी कौन कौन सी है, ये आपके सामने चार ऑप्शन दिए गए हैं, बताओ। तो very good, answer to this question will be clay तो होगा नहीं, ठीक है, B will be the right answer, ठीक है, B will be the right answer. चलो अच्छा, इसमें अगर मैं ये पूछूं कौन सी सॉइल एरेटेड ज्यादा है, कौन सी सॉइल वातित ज्यादा है, एरेटेड ज्यादा है, किस सॉइल का एरेशन ज्यादा है, किस सॉइल का, किस मृदा का एरेशन ज्यादा है, एरेशन, ठीक है, तो याद रखना एरेशन उनका ज्यादा होगा जहां पर पार्टिकल दूर दूर पे होंगे, ये ज्यादा एरेटेड होगी, मतलब इसमें एयर ज्यादा है, ठीक है। Next thing is a person shows stunted growth, swelling face, discoloration of hair and skin diseases. This may be due to fats, protein, carbohydrate, mineral, ठीक है। तो भैया उसके चेहरे पर सूजन है, रुद विकास है, ठीक है, बालों का बदरंग है, मतलब बाल आपके सफेद हुए जा रहे हैं, और आपकी त्वचा की बीमारियां दिख रही है। किस कारण से हो सकती है? वसा, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट या फिर आपका खनिज। B C। चलिए, तो आपका बेसिकली, ठीक है, स्टंटेड ग्रोथ है, स्वेलिंग है फेस पे, ठीक है, डिस्कलरेशन ऑफ हेयर है, स्किन डिजीज है, ठीक है, तो ये बेसिकली क्या रहा होगा? प्रोटीन्स, ठीक है, because आपका प्रोटीन की लोअर अमाउंट आपकी ग्रोथ को क्या करेगी? रोक देगी, स्टंट कर देगी, ठीक है, तो B will be the right answer, ठीक है। Next thing is match the following, column A को आपको कॉलम बी के साथ रिप्रोडक्शन से मिलाना है। एल्गी स्पोर फॉर्मेशन से रिप्रोड्यूस करती है, फंगस फ्रेगमेंटेशन से, dahlia detachment of body part से, या कैक्टस बाय रूट से। तो कौन सा इसमें सही है? सर नमस्ते। नमस्ते, हाँ नमस्ते, ठीक है, हो गया। चलो तो देखो एल्गी, ज्यादातर एल्गी किससे करेगी? ज्यादातर एल्गी आपका फ्रेगमेंटेशन से रिप्रोड्यूस करेगी, ठीक है, तो सेकंड हो जाएगा। फंगस और बैक्टीरिया स्पोर्स बनाते हैं, ठीक है, फर्स्ट हो जाएगा, ठीक है। डहलिया, ठीक है, डहलिया आपका बेसिकली रिप्रोड्यूस करता है वेजिटेटिव प्रोपोगेशन से थ्रू रूट्स, ठीक है, तो बी हो जाएगा। कैक्टस डिटैच हो जाती है आपकी क्या, स्टेम बॉडी पार्ट से, फोर्थ हो जाएगा। तो सही वो क्या बनेगा? टू वन फोर थ्री, तो two one four three search करो, two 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 one Four three, D will be the right answer, D will be the right answer. चलिए नेक्स्ट थिंग is अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपसे ये पूछता हुआ कि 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 give below are some substance and their mode of storage in laboratory. ठीक है, तो लैबोरेटरी में हमको कुछ सब्सटेंस ए और बी रखने हैं और किस तरह से रखने हैं वो बी में बताया गया। तो सही मैच करो कौन सा कैसे स्टोर होगा। सोडियम मेटल को ग्लास बोतल में रख दो, फास्फोरस को प्लास्टिक बोतल में रख दो, सोडियम हाइड्रोक्साइड के पैलेट को पानी में रख दो, ठीक है, मर्क्यूरी को आपका बेसिकली केरोसिन में रख दो। तो सही मैच करो कौन सा आपका सही मैच जाएगा। Na को थ्री से मिलाए दे, ठीक है, सोडियम को पानी में रख दे, हैं जल जाएगा पगलेट, ठीक है। चलो, तो सोडियम आपका केरोसिन में जाएगा, फास्फोरस आपका पानी में जाएगा, ठीक है, सोडियम हाइड्रोक्साइड के पैलेट किस में जाएंगे, प्लास्टिक बोतल में जाएंगे, मर्क्यूरी आपको कांच की बोतल में रखनी पड़ेगी, ठीक है। तो फोर थ्री टू वन, ठीक है, क्या है फोर थ्री टू वन, ठीक है। चलो तो ये देखते हैं ये सीरीज किस में आ रही है, four three two one, four three two one, B will be the right answer, B इसका सही जवाब है। चलिए, आपकी सृजन ने एक मैराथन में भाग लिया, यद्यपि वह रोग नियमित रूप से सैर नहीं करता है, ठीक है, तेज दौड़ने से उसकी टांगों में ऐंठन हो गई है, ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि है ए पे मांसपेशियों ए पे क्या लिखा है, क्योंकि मांसपेशियों में ए आंशिक रूप से बी में टूट गया। इसी एक गर्म जल उष्मक में पैर रखने से उसकी इस अवस्था में सुधार हुआ क्योंकि बी पूर्णतः से सी तथा डी में टूट गया। ये ए बी सी डी क्या है, lactose, lactic acid, oxygen water, galactose, alcohol, oxygen water, glucose, lactic acid, carbon dioxide water, glucose, ascorbic acid, carbon dioxide water. चलिए, तो answer to this question will be fourteen का क्या हो जाएगा, वेरी गुड, फोर्टीन का हो जाएगा सी, ठीक है। कि हुआ क्या कि वो एक बेसिकली मैराथन रनर था, दौड़ा दौड़ा दौड़ा, दौड़ने से, एक्सेसिव दौड़ने से उसकी क्या हुई, मांसपेशी के अंदर सर लैक्टिक एसिड बन गई। तो ग्लूकोज पायरुविक एसिड में चेंज हुआ होगा, पायरुविक एसिड लैक्टिक एसिड में चेंज हुआ होगा। जब उसने कंप्लीट रेस्ट लिया होगा तो यही लैक्टिक एसिड वापस पायरुविक एसिड में बदला होगा, ठीक है, और पायरुविक एसिड आपका ब्रेकडाउन होके क्या बना देगा, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर। तो C will be the right answer. अरे ओ उमा शुक्ला बुद्धिजीव, ध्यान से पढ़ियो ने, लैक्टोज यूज करेगी तू। एक आदमी है मैराथन में दौड़ रहा है, कभी दौड़ा नहीं है, उसके पैर में एसिड बन गया, ए बन गया, ठीक है, तो ए कन्वर्ट हो गया बी में। ए क्या है, ए ग्लूकोज रहा होगा, लैक्टोज कैसे हो जाएगा? एनारोबिक रेस्पिरेशन याद कर लो, नहीं हो तो समझ में। Which of the following is not a function of manure, ठीक है, improvement of soil texture, replenishment of soil with nutrient, providing pocket in the soil for seeds to grow, मृदा में बीजों की वृद्धि प्रदान करना, improvement of water retaining capacity of soil. Fourteen का सी नहीं सही है, ये काट डालूंगा इसे, समझा ले सविता, इसे मर जाएगी मेरे हाथों ये। क्यों नहीं है सी सही, क्यों नहीं है सी सही, बताओ जरा, क्यों नहीं है सी सही? मेरे पैर में दौड़ते दौड़ते मेरा ग्लूकोज लैक्टिक एसिड में चेंज हो गया, दर्द करने लगा, मैंने गर्म पानी में डाल दिया। कोरी साइकिल याद है कि नहीं याद है, पढ़ी थी कि क्या हो जाता है लैक्टिक एसिड का, वापस चेंज नहीं होता ग्लूकोज में, तो ग्लूकोज वापस पायरुविक एसिड में चेंज हुआ होगा, pyruvic acid carbon dioxide water में चेंज हुआ होगा। क्यों नहीं है सही है ये बताओ मेरे को। कोरी साइकिल याद है कि नहीं याद है? What will happen to the role of glycogen in lactic acid?
तो मैंने दौड़ना चालू किया, दौड़ते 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 मेरे अंदर मेरी मसल्स में एनारोबिक रेस्पिरेशन स्टार्ट हुआ, लैक्टिक एसिड बन गया, फिर मैं थक गया, जीत गया मैराथन जैसे तैसे करके। लैक्टिक एसिड जो बना हुआ उसका क्या होगा? लैक्टिक एसिड वापस ग्लूकोज में बनेगा, two third one third part कुछ याद हो तो ठीक है। फिर वो वापस को पायरुविक एसिड में जाएगा, क्योंकि अब मसल्स रेस्ट में आ गई तो एरोबिक रेस्पिरेशन चालू हो गया, पायरुविक एसिड बनेगा, पायरुविक एसिड कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर में चेंज हो जाएगा। अब आया समझ में कि अभी भी नहीं आया? चलो तो very good. Improvement of water retaining capacity ये आपकी सॉइल नहीं कर पाएगी, सॉरी मैन्योर्स नहीं कर पाएंगे। Next thing is which is of the following set comprises human disease caused by a virus. तो वायरस द्वारा कौन से रोग होंगे? इसलिए चिल्ला रहे बेटा कि यहां जितनी गलती करनी है कर लो, वहां एग्जाम में मौका नहीं मिलेगा वापस। एक एक नंबर इंपॉर्टेंट होता है एग्जाम में, एक नंबर से सिलेक्शन रुकता है। पूछो ना हमसे, हम तो जीते जागते गवाह है। हम भी, हम क्यों चिल्लाते उस पर, हम भी उसकी तरह थे, बहुत ओवर कॉन्फिडेंट रहते थे, बायोलॉजी में तो ऐसे उड़ा देंगे ये। बट जब दिया ना एग्जाम तो ये देखा कि जो आता हुआ था वो गलत करके आए। चलो very good, answer to this question will be, देखो वायरल डिजीज पूछ रहा है तुमसे, ट्यूबरक्लोसिस पॉसिबल नहीं है, ठीक है, कॉलेरा पॉसिबल नहीं है, कॉलेरा पॉसिबल नहीं है, बची कौन सी? हेपेटाइटिस। तो hepatitis, measles, polio, chicken pox, ये सारे के सारे आपके क्या है? बी। अबे ओ गधे, डी डी वालो, कंचन चौहान, कॉलेरा कब से वायरल डिजीज हो गई भाई? बैक्टीरिया। तो B will be the right answer, ठीक है, तो B will be the right answer. चलो next thing is various petroleum product and their uses are given below in the column A and column B respectively. Choose the lactose, uh, choose the correct uh, matching set. तो कॉलम ए दिया गया, कॉलम बी दिया गया, पहले मैच कर लो कौन सा किससे मैच होगा, फिर इसको अगली स्लाइड पे मैच करके देखते हैं।
बताओ कौन सा सही है, कौन सा किससे, कि कोक आपका एक्सप्लोसिव बनाने में काम आएगा, कोलतार आपका फ्यूल की तरह काम करेगा इंडस्ट्रीज में, कोल गैस आपकी मेटलिंग ऑफ रोड मतलब सड़कों पर परत बिछाने में काम आएगी, बिटुमन आपका ठीक है स्टील के निर्माण में काम करेगा। बताओ जल्दी बताओ। चलो तो देखो आपका जो कोक है ये मैन्युफैक्चरिंग ऑफ स्टील में काम करता है, fourth will be the right answer. जो कोलतार है इसका यूज हम क्या करते हैं, ठीक है रोड बनाने में भी करते हैं, बट इसका मेन यूज आपका परफ्यूम और एक्सप्लोसिव्स बनाने में यूज करते हैं, ठीक है। कोल गैस आपका इंडस्ट्रीज में फ्यूल की तरह यूज होता है और ये कई सारी केमिकल रिएक्शन का भी पार्टिसिपेट करता है, ठीक है। बिटुमेन आपका जिसको हम एस्फॉल्ट भी बोलते हैं, ये रोड बनाने में काम करता है। तो ये करेक्ट सीरीज क्या बनी, four four first second third, four one two three, ठीक है। तो नेक्स्ट में देखते हैं स्लाइड में फोर वन टू थ्री कौन सा, four one two A will be the right answer, A will be the right answer, four one two three. चलो नेक्स्ट थिंग is अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है which of the following represent the correct matching step. Flax husk छिलका, कॉटन कपास, कोकून कृमिकोश, रेशम पुष्प और कोकोनट फाइबर आपका तना। तो सही मैच करना आपको, कौन सा सही मैच होगा, A B C D, A B C D.
सर जी ये वाला समझ नहीं आया, क्या नहीं समझ? इसके लिए आपको एप्लीकेशंस पढ़नी पड़ेगी ना बेटा इन सब की, ठीक है, इन सब की एप्लीकेशंस पढ़नी पड़ेगी, ठीक है। देखो मैंने क्या बोला, आपके बहुत सारे क्वेश्चन ट्वेल्थ क्लास के, इलेवेंथ क्लास के आए हैं, ये सारी की सारी चीजों के यूज टेंथ तक की बुक में नहीं है। इसके लिए आपको केमिस्ट्री के, ठीक है, जो इलेवेंथ क्लास में चैप्टर्स है, ठीक है, कि यूजेस ऑफ कंपाउंड करके आखिरी में जो दो चैप्टर दिए रहते वो आपको पढ़ना पड़ेगा। तो सारी चीजों के यूज वहां पे दिए गए, ठीक है, कि कोक का कहाँ यूज होता है, कोलतार कहाँ यूज होता है, कोल गैस, टेंथ तक की किताब में इनके यूजेस नहीं है। तो कुछ आपके ऐसे क्वेश्चन आए हैं जो इलेवन ट्वेल्थ को भी टच किए। चलो तो देखो, फ्लैक्स जो है, फ्लैक्स हुआ, सन हेम्प हुआ, जूट हुआ, ये सारा स्टेम से मिलता है, ठीक है। कॉटन किससे मिलेगा? कॉटन किससे मिलेगा? कॉटन कोलतार को रोड पे भी यूज करते हैं क्या? हाँ, कोलतार रोड पे भी यूज होता है, बट the thing is वहां एसफॉल्ट दिया हुआ है, ठीक है, बिटुमन दिया हुआ है, तो मेनली आज के टाइम में बिटुमन यूज करते हैं। कोलतार को हम परफ्यूम्स और एक्सप्लोजिव्स में भी यूज करते हैं, ठीक है। Now next thing is आपका कॉटन। कॉटन कहां से मिलेगा? कॉटन आपका मिलेगा फ्लावर से, मतलब एक्चुअली में फ्रूट होता है, फ्लावर से क्या डेवलप होगा? फ्रूट डेवलप होगा, ठीक है। सिल्क आपका कोकून से, ठीक है, और कोकोनट फाइबर आपका हस्क से। तो सही सीरीज क्या बनी? Four three four three two one, और फोर थ्री टू वन किसमें आ रहा है? B. B will be the right answer, B will be the right answer, ठीक है। नेक्स्ट थिंग is अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपसे ये बोल रहा है, choose the correct statement from the regarding plastic. Thermoplastic, ठीक है, जो ताप सनुमय बार बार सांचों में डाले जा सकते हैं, can be moulded again and again, ठीक है। Thermosetting plastic can be softened by heating, ऊष्मा स्थैतिक प्लास्टिक गर्म करने पर पिघलाए जा सकते हैं। Bakelite is an example of thermoplastic, Bakelite ताप सुनमय का उदाहरण है। पॉलीथीन और P V C are example of thermosetting, polythene और पीवीसी ऊष्मा स्थैतिक प्लास्टिक के उदाहरण हैं। तो बताओ क्या सही है इसमें?
डी। चलो देखते हैं। तो देखो थर्मोप्लास्टिक दो तरह के प्लास्टिक होते हैं, थर्मोप्लास्टिक, थर्मोसेटिंग प्लास्टिक। ऐसे प्लास्टिक जो गर्म करने पे गर्म हो जाए, पिघल जाए, नरम पड़ जाए और ठंडा होने पे कड़क हो जाते हैं, ऐसे प्लास्टिक को हम बोलते हैं क्या, थर्मोप्लास्टिक। ठीक है, थर्मोसेटिंग क्या होता है, ऐसे प्लास्टिक जो गर्मी मिलते ही पिघल जाए। ठीक है, तो बेकलाइट आपका बेसिकली किसका एग्जाम्पल होगा, बेकलाइट एग्जाम्पल होता है थर्मोसेटिंग का। ठीक है, पॉलीथीन पी वी सी किसके एग्जाम्पल होते हैं, थर्मोप्लास्टिक की। ठीक है, क्लियर ना। Thermosetting plastic can be soften by heating. ठीक है, नहीं, अगर इनको गर्म किया गया, ये गलत हो गया, ये गलत हो गया, ये गलत हो गया, बचा कौन सा, A will be the right answer, A will be the right answer. बेटा ये थर्मोप्लास्टिक होते हैं पॉलीथीन और पी वी सी, ये गर्म करते हो, ठीक है, ये तार को जब पिघलाते हो पिघल जाता है, बट ठंडा होने पर टाइट भी हो जाता है ना, ठीक है, पिघल तो नहीं जाता ना पूरा, ठीक है, तो that is thermoplastic. ताप दृढ़ और ताप सुन में। चलो, which is not the function of a nucleus in the cell to provide shape and rigidity to the cell, कोशिकाओं का आकार एवं सदृढ़ता प्रदान करना, to transfer trait from parent of offspring in the forms of gene, gene के रूप में जनक से संतति तथा अभिलक्षणों को स्थानांतरित करना, ठीक है, to act as a control center of the activities of the cell, एक नियंत्रण केंद्र की तरह कोशिका के क्रियाकलापों को नियंत्रित करना, to allow the movement of material between cytoplasm and inside of the nucleus, कोशिका द्रव्य और आपका केंद्रक के मध्य पदार्थों की गतिविधि कराना। बताओ सर प्लीज फर्स्ट क्वेश्चन समझा दीजिए, कौन सा फर्स्ट क्वेश्चन? तो to provide shape and rigidity, to transfer trait, to act as a control center. चलो, तो not the function of nucleus, ठीक है, very good. Answer to this question will be cell को आपका शेप और रिजिडिटी देना, ये कोई आपका न्यूक्लियस का फंक्शन नहीं होता, रेस्ट ऑल आपका न्यूक्लियस के फंक्शन होते हैं। ठीक है, Which of the following is an example of a question to assess divergent thinking in learner on the topic of fossil fuel? ठीक है, देखो कन्वर्जेंट थिंकिंग और डाइवर्जेंट थिंकिंग का मतलब है कन्वर्ज और डाइवर्ज समझ लो, ठीक है, सिंपल सा। कन्वर्ज होता है जब काफी सारी चीज एक ही जगह पे आपका पॉइंट आउट करती है, ये कन्वर्ज हो गया, ठीक है। डाइवर्ज का मतलब है जब एक जगह से कईयों सारी जगहों के लिए रास्ते निकल जाए, ठीक है, ये डाइवर्ज हो गया, ठीक है। जैसे कन्वर्जेंट एवोल्यूशन और डाइवर्जेंट एवोल्यूशन में आपने कभी डार्विन फिंचेस पढ़ी होगी, तो डार्विन की जो एक बर्ड से बीस अलग अलग तरह की क्या निकली थी, बर्ड निकली थी, that is divergent evolution, ठीक है। बट मार्सुपियल्स वगैरह आके एक जगह पे आके क्या हो गए, मर्ज हो गए, that is convergent evolution, ठीक है। तो ऐसे ही अगर आपके सारे क्वेश्चन सारे क्वेश्चन का जवाब एक ही हो तो वो कन्वर्जेंट हो जाएगा, बट एक क्वेश्चन से कईयों सारी सोच डेवलप हो रही हो वो आपका डाइवर्जेंट हो जाएगा। तो बताओ कौन सा होगा, ठीक है। तो write five advantage of solar energy over fossil fuel, ठीक है, ये कैसा होगा, कन्वर्ज होगा, ठीक है। List the step involved in the formation of coal, ये भी कैसा है, कन्वर्ज ही है, ठीक है। Draw the level diagram of fractional distillation process, converge है, ठीक है। तो पेट्रोलियम रिजर्व अगर फिनिश हो गए तो क्या क्या अल्टरनेटिव्स आप लाओगे, क्या करोगे, क्या उस टाइम कैसी दुनिया रहेगी, डी, ये आपकी डाइवर्जेंट थिंकिंग है, D will be the right answer, ठीक है। नेक्स्ट थिंग is assertion है water boils easily at low altitude region like a seashore, ठीक है। Atmospheric pressure is less at lower altitude, ठीक है। बताइए, both assertion and reason are correct, और रीजन आपका सही एक्सप्लेनेशन दे रहा है, असर्शन और रीजन सही है, रीजन आपका गलत एक्सप्लेनेशन दे रहा है, असर्शन सही है, रीजन गलत है, असर्शन और रीजन दोनों गलत है, बताओ क्या होगा। सर ये CTET की क्लास है, हाँ जी बेटा, पेपर टू। चलिए answer to this question will be, इस प्रश्न का उत्तर है डी, ठीक है। Water boiled easily at low altitude region like region like sea shores, नहीं, सी शोर कोस्टल एरियाज और कोस्टल एरियाज बेसिकली समुद्र तट के पास होते हैं, ठीक है। तो समुद्र तट से, ठीक है, जैसे जैसे आप ऊपर आते हो, ठीक है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर आपका यहाँ पे क्या होता है, ज्यादा होता है। जैसे जैसे और ऊंचाई पे जाओगे एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपका एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम है, ये भी गलत है, ये भी गलत है, ठीक है। तो यहाँ वाटर इजिली बॉइल नहीं होता, जबकि आपका जो आपके क्या बोलते हैं ठंडे इलाके रहते हैं वहां पे आपका इजिली वाटर बॉइल हो जाता है, क्योंकि वहां पे एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्या होता है, कम होता है, ठीक है। तो D will be the right answer, ठीक है। डी इसका क्या है, गलत, मतलब सही जवाब है। Next thing is which of the following are characteristic feature of trees in mountain range, ठीक है। माउंटेन में मिलने वाले ट्रीज के क्या फीचर होंगे, तिरछी शाखाएं, सुईनुमा पत्तियां, मोम जैसा मोटा तना, लंबी गहरी जड़ें, बताइए।
पेपर वन बेटा रात में चलती है, पेपर टू की क्लास है। चलिए, तो माउंटेन की ट्रीज आपने कैसे देखे? माउंटेन की ट्रीज आपने कैसे देखे? एक तो कोन शेप के देखे, ठीक है, इनकी जो बेसिकली ब्रांचेस कैसी रहती है, ठीक है, इनकी ब्रांचेस कैसी रहेंगी, ठीक है, आपकी नीडल लाइक इनके लीव्स रहेंगी, वैक्सी एंड थिक स्टेम नहीं। चलो, तो स्लोपिंग ब्रांचेस रहेंगी, तिरछी शाखाएं रहेंगी, तिरछी है, ठीक है, और आपकी सुईनुमा पत्तियां रहेंगी। तो आंसर क्या हो जाएगा? A, A will be the right answer. Second, अरे मेरे लाल, वैक्सी कोटिंग और थिक स्टेम वहां मिलेगा जहां गर्मी ज्यादा पड़ेगी। ये डेजर्ट का एडेप्टेशन है, डेजर्ट का एडेप्टेशन है, ठीक है। लॉन्ग पेनिट्रेटिंग रूट, ये भी डेजर्ट का एडेप्टेशन है। चलो, next thing is statement one, rising sun is not considered as an appropriate guide to locate direction in all season. Statement two, point of sunrise changes continuously, ठीक है। Statement three, during summer solstice, ठीक है, the point of sunrise shift toward the north. Statement four, during winter solstice the point of sunrise shift toward the south, ठीक है। तो इनमें से आपका क्वेश्चन क्या है, करेक्ट कौन सा है, करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है, ठीक है। एस वन एस थ्री सही है, एस वन एस टू सही है, S one S two S three सही है, S two S three S four सही है। बताओ सर जी, क्लास सात बजे से होने वाली थी ना, छह से सात होती है बेटा ये वाली क्लास, सात बजे से कहां से हो जाएगी? थोड़ा जूम कर दीजिए, दिख नहीं रहे।
देखो, during winter solstice the point of sunrise shift toward south, गलत है, सन कभी भी साउथ से नहीं उगता, ठीक है। During summer solstice the point of sunrise shift toward north, गलत है, सन कभी भी नॉर्थ से नहीं उगता, ठीक है। Point of sunrise changes continuously, point of sunrise changes continuously, ये सही बात है, ठीक है, because आपकी अर्थ अपनी एक्सिस पे घूम रही है, ठीक है, तो आपका पॉइंट ऑफ सनराइज जो है वो आपका कंटिन्यूअसली चेंज होता रहता है, एक ही पॉइंट पे आपकी अर्थ नहीं रहती। बट आप सबको दिखता क्या है, ईस्ट है, ठीक है, but the thing is sun never rises in east nor set in west. Sun की पोजीशन क्या है, फिक्स है, ठीक है। सन ये ना तो घूम के इधर आ रहा ना घूम के उधर आ रहा, it is due to the rotation of earth. वो तो अर्थ जब घूम रही होती है आपको उस टाइम वहां पे प्रतीत होता है कि वो ईस्ट है, वो डायरेक्शन, ठीक है। दूसरी चीज, rising sun is not considered as an appropriate guide to locate direction in all season, ये भी सही बात है, ये भी सही बात है, ठीक है, कि भाई सारे सीजन्स में तो नहीं, आप नहीं पता कर सकते। अगर बहुत ज्यादा हैवी रेन हो रही हो तो आपका बेसिकली दिखेगा ही नहीं आपको सन, तो कैसे आप लोकेट करोगे कि ये ईस्ट है, वो साउथ है, वो नॉर्थ है, ठीक है। तो एस वन एस टू ये आपके सही है, बाकी रेस्ट आपके गलत है, ठीक है। B will be the right answer. Next thing is, there are three test tube A, B, C, all having colorless liquid of equal volume and strength. A drop of phenolphthalein is added each of them. It is observed that A or B remain colorless while C becomes pink. When the pink solution of C is added to A and B, it is observed that A remain colorless but B attain pink color. तो देखो हमारे पास क्या थी, तीन टेस्ट ट्यूब है ए बी सी, तीनों आपकी बेसिकली कलरलेस है। जब हमने देखा कि इसमें हमने फिनोल्फथलीन लाना, फिनोल्फथलीन आपका क्या होता है, इंडिकेटर होता है, ठीक है, तो ये आपका टाइट्रेशन में इसने क्या दे दिया, पिंक कलर दे दिया, ठीक है, सी ने। जब इस सी सॉल्यूशन को मैंने बी और ए में मिलाया तो बी वाला तो कैसा हो गया, पिंक कलर का हो गया, बट ए वाला नहीं हो पाया। तो इससे क्या पता लग रहा है, ऑप्शन नंबर ए, ए एक स्ट्रॉन्ग एसिड है, बी स्ट्रॉन्ग बेस है, सी वीक एसिड है, ठीक है। Option number B, A weak acid है, बी स्ट्रॉन्ग एसिड है, सी क्या है, सी क्या है, स्ट्रॉन्ग बेस है। Option number C, A strong acid है, बी वीक एसिड है, सी स्ट्रॉन्ग बेस है। ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, ए स्ट्रॉन्ग एसिड है, बी वीक एसिड है और सी वीक बेस है। बताओ, टाइट्रेशन अगर याद होगा तब तो ये इजीली कर लोगे।
Very good. Answer to this question will be strong acid कभी भी टाइट्रेशंस में आपका फिनोल्फथलीन के साथ नहीं देते, ठीक है। स्ट्रॉन्ग बेस आपका क्या देते हैं, बेसिकली कलर देते हैं, और जब आप वीक एसिड में आपका मिला देते हो स्ट्रॉन्ग एसिड का सॉल्यूशन तो वो भी आपका ये कलर दे सकता है। ये कंसेप्ट समझा दो, किसका बेटा? कंचन चौहान, किसका? Phenolphthalein works as an indicator in titration. Titration is a process in which we usually determine the strength of an, ठीक है, acid or base with an unknown solution, ठीक है। तो जो एसिड्स होते हैं वो आपका कोई कलर नहीं देते फिनोल्फथलीन के साथ, ठीक है, जबकि आपका जो बेस होता है स्ट्रॉन्ग वो तुरंत कलर दे देता है, ठीक है, और वीक आपका थोड़ा सा टाइम में कलर दे देगा। टाइट्रेशन एक ऐसी क्रिया है जिसमें आप अम्ल या क्षार की ताकत को निकालते हो किसी एक अननोन विलायन से टेस्ट करके, ठीक है। तो जो बहुत ही आपके स्ट्रॉन्ग, जो आपके मजबूत अम्ल होते हैं वो इस रिएक्शन में कोई कलर नहीं देते, जबकि जो बहुत ही मजबूत क्षारक होते हैं वो आपका कलर देते हैं, और वीक आपका जो बेस होते हैं, जो कमजोर होते हैं, वो भी आपका कलर देते हैं। सर मेरा नाम लो, अफजल खान बोलते हुए। Is that clear? ये क्लियर है? चलिए, तो ये थी आपकी आज की क्लास। थोड़ी देर में आपकी, ठीक है, साइंस की क्लास चालू हो जाएगी, ओ सॉरी पेपर वन की मैथ्स की क्लास चालू हो जाएगी, तो बने रहिएगा। बाकी अपन कल फिर मिलते हैं, ठीक है, और रात में नौ बजे मिलेंगे पेपर वन की ई वी एस की क्लास में, ठीक है। क्लियर है? हाँ, कि, किसी भी एसिड या बेस की स्ट्रेंथ को निकालते हैं एक अननोन सॉल्यूशन से, ठीक है। तो अगर तुमने बायूरेट में, जो आपका बायूरेट रहती है उसके अंदर अगर तुमने एसिड भरा होगा तो फिनोल्फथलीन के साथ कोई कलर नहीं आएगा। Sodium hydroxide is an strong base, याद होगा तो तुम सोडियम हाइड्रोक्साइड भरती थी, तो जैसे जैसे आपका चलता जाता था कलर आ जाता था। नहीं, फिनोल्फथलीन का रंग गुलाबी नहीं होता। Phenolphthalein is also a colourless solution, but strong base में डालते ही उनके बीच में रिएक्शन होती है, वो पिंक कलर देता है। चलो, तो till then have a good day, thank you.